चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में सेक्शन उन्नीस, सेक्शन एक सौ तैंतालीस। टॉपिक का नाम रख सकते हो आप JOB WORK प्रोसीजर। क्या जी? JOB WORK. जो भी बातें JOB WORK से रिलेटेड होंगी आज की क्लास में हम वो डिस्कस करेंगे। सर ये पहली बात, JOB WORK होता क्या है? क्योंकि हमें JOB WORK का प्रोसीजर पता करना है तो पहले हमें यह पता होना चाहिए कि JOB WORK होता क्या है। क्या होता है JOB WORK भाई?
सब लेटिंग करना।
चलो आप मुझे बताना ये JOB WORK है या नहीं। मैं एक कपड़े का व्यापारी हूं, मैं एक कपड़े का व्यापारी हूं, मैंने कपड़ा मंगाया, ठीक है ना, और मैंने उसे डाई किया, कलर किया, और कलर करने के बाद उस कपड़े को मैंने खुद ही कपड़ा मंगाया, खुद ही उसे डाई करा, कलर करा, और उसे कलर करने के बाद उसे सेल कर दिया। Whether this is a job work?
नहीं सर,
नहीं, JOB WORK ये नहीं है। इसका मतलब JOB WORK कुछ और है। JOB WORK क्या है? मतलब कि मैंने कपड़ा मंगाया और मैंने किसी दूसरे व्यक्ति को बोल दिया कि भाई ये मेरा कपड़ा ले जा और इस पर डाई करके मुझे दे दे। तो जो इसने डाई करी मिस्टर ए ने, क्या ये JOB WORK है? ये JOB WORK है। तो मतलब JOB WORK का कुछ ऐसा निकल कर आया कि JOB WORK कुछ ऐसी चीज है जो अपने गुड्स पर नहीं किया जाता, किसी दूसरे के गुड्स पर किया जाता है। क्लियर? तो JOB WORK क्या है? जो अपने गुड्स पर नहीं किया जाता, किसके गुड्स पर किया जाता है? दूसरे के गुड्स पर किया जाता है, वो JOB WORK होता है। हम बात करते हैं GST में JOB WORK क्या है। Let suppose एक अलग से एग्जांपल लेते हैं कि मैं कपड़ा लाया और मैं था अनरजिस्टर्ड। मैं क्या था? अनरजिस्टर्ड। और मैंने किसी जॉब वर्कर को दे दिया डाई करने के लिए, और ये भी था अनरजिस्टर्ड। ठीक है, ये JOB WORK होगा GST में या नहीं?
दोनों इंडस्ट्री।
क्योंकि दोनों लोग अनरजिस्टर्ड है तो ये JOB WORK नहीं होगा। अच्छा, ये रजिस्टर्ड है और ये अनरजिस्टर्ड है तब तब हो जाएगा। Very good. और अगर ये अनरजिस्टर्ड है और ये रजिस्टर्ड है तब,
सर रजिस्टर रजिस्टर तो फर्क ही नहीं का, JOB WORK तो JOB WORK है, चाहे वो
मतलब कि एक अनरजिस्टर्ड व्यक्ति ने एक अनरजिस्टर्ड व्यक्ति ने अपने गुड्स दिए किसे? डायर को, जो कि क्या था? रजिस्टर्ड था। Whether this is a job work?
वेदर GST में इसे JOB WORK बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। सर ऐसा क्यों? मैंने कहा हम लड़ते नहीं है। अगर हमें किसी चीज की भी डेफिनेशन पता करनी हो तो कौन सा सेक्शन उठा लेते हैं? Section two. चलिए सेक्शन टू निकालिए और सेक्शन टू में JOB WORK की डेफिनेशन पढ़िए। सेक्शन टू में सब सेक्शन देखिए सिक्सटी सिक्स या सिक्सटी एट के आसपास होगा। सिक्सटी एट JOB WORK निकाल लिया, पढ़िए JOB WORK की डेफिनेशन पढ़िए। JOB WORK क्या कहता है? JOB WORK मींस, जैसे ही हम कोई डेफिनेशन शुरू करते हैं मीन से इसका मतलब क्या होता है? यही है, इसके अलावा कुछ और नहीं है। कहता है job work means any treatment or process, any treatment or process undertaken by a person on goods belonging to another registered person. क्या बोला जी इन्होंने? Another registered person. अगर सामने वाला व्यक्ति रजिस्टर्ड पर्सन है, उसके गुड्स पर हम कोई प्रोसेस करते हैं, and the expression job worker shall be construct accordingly. इसका मतलब अगर किसी रजिस्टर्ड व्यक्ति के गुड्स पर कुछ काम होगा तभी उसे हम JOB WORK बोलेंगे, और जो व्यक्ति ये काम करेगा उसे क्या बोलेंगे हम? Job worker. और जिसके गुड्स होंगे उसे क्या बोलेंगे? प्रिंसिपल। क्या बोलेंगे? प्रिंसिपल। तो हमारे को ये क्लियर हो गया कि ये चीज JOB WORK है। क्लियर हुआ यहां तक? बोलो जी, JOB WORK की डेफिनेशन क्लियर हो गई। अब यहां पर हमें इस चैप्टर में सीखना क्या है, इस चैप्टर को बनाया क्यों गया, क्यों डाला गया इस चैप्टर को यहां पर GST में। सिंपल सा कंसेप्ट था कि गुड्स थे मिस्टर एक्स के, मिस्टर एक्स कोई कपड़ा परचेज करके लाता है। अब जब ये कपड़ा परचेज करके लाता है तो ये क्या करता है, क्या इसे I T C मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिस्टर एक्स को मिलेगा। क्यों मिलेगा? इसके पास इनवॉइस होना चाहिए, ठीक है, इसके पास गुड्स आने चाहिए, और तीसरी चीज
सेल होना
सेल नहीं, टैक्स पेड कर दिया और सामने इसने अपनी क्या कर दी हो, रिटर्न। यही सारी कंडीशन थी I T C लेने की। लेकिन जब मिस्टर एक्स के पास कपड़ा आया, जैसे ही मिस्टर एक्स के पास कपड़ा आया, मिस्टर एक्स ने इसका I T C ले लिया। लेकिन डिपार्टमेंट का एक आदमी आया, उसने कहा मैं तुझे इसका I T C नहीं दूंगा। उसने कहा भाई क्यों नहीं देगा, मेरी तो सारी कंडीशन सेटिस्फाई है I T C की। उसने कहा कि तूने अपने गुड्स भेज दिए हैं, किसे? JOB WORK को। किसे भेज दिए?
JOB WORK को भेज दिए हैं, तूने अपने गुड्स भेज दिए हैं JOB WORK को, तो तूने ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करी, इसे प्रूव कर कि तूने ये गुड्स JOB WORK को भेज दिए। क्योंकि मेरे पास गुड्स आए let suppose चौदह मार्च को, चौदह मार्च को मैं कहीं से यू पी से माल परचेज करके लाया और मैं यहां पर दिल्ली में था, ठीक है ना, और मैंने पंद्रह मार्च को ये वाले गुड्स किसे दे दिए जी? JOB WORK को भेज दिए। और जैसे ही सोलह मार्च को जीएसटी ऑफिसर मेरी प्रीमिसेस में आया, उसने कहा बेटा तूने इस पर आईटीसी लिया हुआ है, इसकी चारों कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई है, कौन सी कंडीशन मिस हो रही है? गुड्स तेरे पास नहीं है। मैंने कहा जीएसटी ऑफिसर साहब मेरी बात को ध्यान से सुनो, मैंने इस गुड्स को बेचा नहीं है, मैंने इस गुड्स को क्या करा है? भेजा है। भेजने और बेचने में अंतर होता है। डिपार्टमेंट कहता है मैं तो ये मानूंगा कि तूने इस गुड्स को बेचा है, एक्चुअल में क्या है? भेजा। दोनों बातों में अंतर आ रहा है या नहीं आ रहा? अब बताओ किसकी बात मानी जाए? हाँ, डीलर की मानी जाए। अगर तुम डीलर की बात मानोगे, अगर तुम डीलर की बात मानोगे तो जब भी स्टॉक की वेरिफिकेशन होगी जीएसटी ऑफिसर करेगा, और जितना भी स्टॉक शॉर्ट होगा डीलर क्या बोलेगा, ये गुड्स का है कि मैंने JOB WORK को भेजा है। तो ये बताओ टैक्स प्लानिंग हो जाएगी या नहीं? टैक्स इवीजन हो जाएगी या नहीं? हाँ, तो इन्होंने कहा भाई ऐसे तो काम नहीं चलेगा, इसके लिए कुछ प्रोसीजर बनाओ। इसके लिए क्या बनाओ? कुछ प्रोसीजर बनाओ कि भाई जिससे ये पता लग जाए कि तुमने पा, तुम्हारे पास जितने भी गुड्स थे जिस पर तुमने आईटीसी लिया है, हम तुम्हारा आईटीसी मना नहीं कर रहे, हम तुम्हें आईटीसी देंगे ही देंगे, लेकिन आप प्रोसीजर फॉलो करो। जब भी आप गुड्स को भेजते हो आप हमें इंटीमेट कर दो। क्या कर दो जी? इंटीमेट। इसलिए SECTION एक सौ तैंतालीस में क्या बोला जी? SECTION एक सौ तैंतालीस में इसका प्रोसीजर बनाया गया, ठीक है ना, रेड विद रूल पैंतालीस। और क्या बोला गया कि देख मिस्टर एक्स, जब भी तू अपने गुड्स भेजेगा, किसे भेजेगा? JOB WORK को, तो ऐसा करियो पोर्टल पर जाइयो और बता दियो कि मैंने ये गुड्स भेजे हैं। अब ये मिस्टर एक्स परेशान हो गया। मिस्टर एक्स कहता है कि मैं तो दिन में दस बार भेजता हूं गुड्स, मैं तो डेली गुड्स भेजता हूं, तो क्या मैं डेली आपको ये बताऊं कि मैंने इतने गुड्स भेजे? उसने कहा डेली तुम्हें नहीं बताना, तुम क्या करना, जैसे कि जनवरी टू मार्च है, जितने भी गुड्स भेजोगे आप सबकी एक डिटेल बनाकर पच्चीस अप्रैल को, कब जी?
पच्चीस अप्रैल को ये डिटेल हमें बता देना। और ये जो डिटेल बताई जाएगी इसके लिए क्या बना दिया गवर्नमेंट ने, एक फॉर्म, और उस फॉर्म का नाम क्या है जी, I T C zero four. Clear हुआ या नहीं? बोलो, प्रोसीजर क्लियर है या नहीं है? रीजन क्या है इसका? इस I T C को, इस I T C का मिसयूज ना हो तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, जब भी आप अपने गुड्स भेजोगे आप हमें क्या कर देना, इंटीमेट कर देना, ठीक है। और इंटीमेट डेली नहीं करना, कब करना है जी, पच्चीस अप्रैल को। इसने कहा ठीक है ठीक है मैं ऐसा कर दूंगा, लेकिन जब ये गुड्स दिल्ली से जो वर्कर के पास जा रहे थे, रास्ते में इसे जीएसटी ऑफिसर ने पकड़ लिया और जीएसटी ऑफिसर ये कहने लगा कि भाई ये वाले जो गुड्स है ना, इस पर तुमने टैक्स की चोरी करी है, तुम ये गुड्स बेच रहे हो। ड्राइवर कहता है हम ये गुड्स बेच नहीं रहे, हम क्या कर रहे हैं, भेज रहे हैं। उसने कहा भाई ऐसे हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे, जब भी गुड्स बेचते हो तो बेचने के साथ क्या लगाते हो आप, टैक्स इनवॉइस। तो इन्होंने कहा जब भी गुड्स बेचते हो टैक्स इनवॉइस लगाते हो, लेकिन तुम कह रहे हो बेचे नहीं है, ये बात कैसे प्रूव होगी कि भेजे हैं? तो जब भी आप अपने JOB WORK को माल भेजोगे तो साथ में टैक्स इनवॉइस तो लगाओगे नहीं, क्योंकि सेल तो करा नहीं, लेकिन तुम क्या लगाओगे, डिलीवरी चालान। क्या लगाओगे, डिलीवरी चालान, या इसे हम बोलते हैं JOB WORK चालान। क्या बोलते हैं जी, JOB WORK चालान। आप हमारे को एक डॉक्यूमेंट लगा देना, ठीक है, जब भी रास्ते में कोई गाड़ी पकड़ी जाएगी आप ये दिखा देना कि भाई देखो ये है JOB WORK चालान, इस गुड्स को सिर्फ भेजा जा रहा है, बेचा नहीं जा रहा। सर क्या इसके साथ ई वे बिल भी लगाना पड़ेगा? मैंने कहा हाँ जी, जब मैं ई वे बिल का आपको चैप्टर बताऊंगा उसमें मैं आपको समझा दूंगा, इस वाले केस में ई वे बिल भी जरूरी होता है, ई वे बिल भी जरूरी होता है, ठीक है। और यहां पर जब JOB WORK के लिए माल भेजा जाता है, यहां पर हम कोई लिमिट चेक नहीं करते, इसलिए जब भी आप अपने JOB WORK को माल भेजो तो साथ में ई वे बिल लगाना और साथ में क्या लगाना, डिलीवरी चालान, जिससे कि रास्ते में जब आपकी गाड़ी पकड़ी जाए तो आप बोल दो कि ये गुड्स मैंने भेजे नहीं, बेचे नहीं है, क्या कर रहा हूं, भेजे हैं, ठीक है ना। क्लियर हुई ये वाली बात? हाँ
ई वे बिल के साथ कोई
अमाउंट सर वही आएगा।
हाँ, अब इन्होंने कहा कि सर इसके साथ अमाउंट क्या लगाए। मैंने कहा भाई जब आप इसके साथ ई वे बिल बनाओगे, डिलीवरी चालान बनाओगे, तो आप एक गुड्स की वैल्यू डालोगे। भाई गुड्स की वैल्यू तो आपको पता ही होगी ना। सर हमें तो एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं पता। मैंने कहा कोई बात नहीं, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता, अप्रोक्सीमेट वैल्यू तो पता है आपको। आप एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू बनाओगे, ठीक है ना, कि इस गुड्स की अप्रोक्सीमेट वैल्यू ये है। ठीक है, अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हमारे गुड्स हमारी प्रीमिसेस से चले और कहां पर गए, JOB WORK के पास चले गए। क्लियर हो गया यहां तक? अब उसके बाद अब उसके बाद जैसे ही जीएसटी ऑफिसर आया विजिट करने,
सर एक सेकंड, वो JOB WORK अमाउंट लिमिट होगा कोई कि ई वे बिल तो लिमिट होगा ना?
अब इन्होंने कहा सर जब हम जब हम JOB WORK के लिए माल भेजेंगे क्या इसमें कोई लिमिट होगी ई वे बिल की या नहीं? मैंने कहा ई वे बिल के चैप्टर में डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, लेकिन फिलहाल आपको बता दूं कि इंटर स्टेट के लिए ई वे बिल की लिमिट कितनी है, पचास हजार। लेकिन अगर इंटर स्टेट में JOB WORK को माल भेज रहे हो, there is not a any single rupees limit. मेरी बात को क्या समझे कि अगर आप इंटर स्टेट में क्या कर रहे हो, JOB WORK को माल भेज रहे हो, मतलब मैं दिल्ली में, मेरा JOB WORK कहां पर, यूपी में, और माल भेजा दस हजार रुपए का, ई वे बिल मैंडेटरी और not, e way bill mandatory होगा। क्लियर हुआ या नहीं?
कितना भी हो।
ठीक है, अमाउंट चाहे कितना भी, ठीक है, ई वे बिल में जब हम करेंगे कोरिलेट कर लेंगे। यहां पर यह बात क्लियर हुई। अब जैसे ही मेरी फैक्ट्री में जैसे ही मेरी फैक्ट्री में जीएसटी ऑफिसर आया, उसने कहा आईटीसी ले रखा है एक करोड़ के गुड्स का, स्टॉक में तेरे पास है पचास लाख रुपए का माल, बता पचास लाख रुपए का माल कहां गया? उसने कहा तुम्हें नहीं पता, पचास लाख रुपए का माल मैंने क्या कर रखा है, JOB WORK को भेजा। उसने कहा एविडेंस दे, उसने कहा एविडेंस दे, तो तुमने एविडेंस में क्या दे दिया, डिलीवरी चलान, और अगर ई वे बिल केस था तो ई वे बिल आपने दे दिया। अब यहां पर जीएसटी ऑफिसर का मूड खराब हो गया। उसने कहा कि <clears throat> मुझे तो तेरे ऊपर डाउट लग रहा है, मुझे तेरे ऊपर डाउट लग रहा है कि ये तूने पचास लाख का माल बेचा नहीं है, क्या करा है, <clears throat> भेज भेजा नहीं है, क्या करा है, बेचा है। उसने कहा नहीं साहब मैं मां कसम खाता हूं, ठीक है, मैंने ये गुड्स भेजा है JOB WORK के पास। उसने कहा अच्छा चलिए बता, JOB WORK के पास भेजा है तो ये वापिस कब आएगा? भाई JOB WORK के पास भेजा है तो JOB WORK होके वापिस आएगा या नहीं आएगा, या उसी के पास रह जाएगा? उसने कहा आ जाएगा, जब भी JOB WORK हो जाएगा तभी आ जाएगा। उसने कहा ठीक है। ये जीएसटी ऑफिसर क्या करता है, ये फैक्ट्री के बाहर बैठ जाता है अपना तंबू गाड़ के, अपना तंबू गाड़ के ये बैठ जाता है और बार बार सुबह उठते ही पूछता है मिस्टर एक्स से,
कब जाएगा,
माल कब आएगा? वो कहता आ जाएगा। डेली सुबह सुबह यही पूछता है कि माल कब आएगा, वो कहता है आ जाएगा। बार बार डेली यही पूछता है कि मेरे करण अर्जुन कब आएंगे, वो कहता है आएंगे, एक दिन आएंगे।
कब आएंगे?
अब बहुत दिन हो जाते हैं, बहुत दिन हो जाते हैं। अब कब तक इंतजार करे वो जीएसटी ऑफिसर? कोई टाइम लिमिट दे या ना दे, दे या नहीं दे। अब जैसे ही एक साल होता है, जैसे ही एक साल होता है, जीएसटी ऑफिसर पूछता है, अपने उठता है, कपड़े वपड़े साफ करता है, पूछता है हाँ भाई माल आया या नहीं? वो कहता है नहीं आया। उसने कहा अब अगर ये तेरा माल नहीं आया तो इसका मतलब तूने हमें पागल बना दिया, अब ये तेरा माल वापस आएगा भी नहीं। ये माल भेजा गया था पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को। कब भेजा गया था जी? पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को। डेली जीएसटी ऑफिसर पूछता था और डेली माल नहीं आया। जीएसटी ऑफिसर सब्र कर रहा था, लेकिन जैसे ही पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस आया, इसने कहा अब ये तेरा माल वापस नहीं आएगा, इसका मतलब तूने गुड्स भेजे नहीं थे, क्या करे थे? बेचे थे, सेल करे थे, ठीक है ना। अब क्यों ना मैं इसे सेल मान लूं। उसने कहा हाँ बेचे थे, अब बता क्या करेगा, ठीक है ना, हाँ बेचे थे, अब बता क्या करेगा। उसने कहा बेचे थे, तू मान रहा ये बात? उसने कहा हाँ मैं मान रहा हूं, ये बेचे थे, नहीं तो तुम ही मान रहे हो, तो मैं भी कह रहा हूं हाँ बेचे थे, लो। उसने कहा अगर बेचे थे तो तुझे उस टाइम पर डिलीवरी चालान पर माल नहीं देना था, क्या देना था? इनवॉइस इश्यू करना था। उसने कहा कोई बात नहीं, अब तो रात गई बात गई, ठीक है, इनवॉइस में अब इश्यू कर देता हूं। उसने इनवॉइस बनाया पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस की डेट का। कब का जी? पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस की डेट का, और खुश हो गया। कहता है कि अगर मैं पचास लाख का माल पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को बेचता तो मुझे टैक्स कितने रुपए देना पड़ता? नौ लाख। कब? दो हज़ार बीस में। और अब मैं बिल कब बना रहा हूं? दो हज़ार इक्कीस में। तो मैंने नौ लाख रुपए सेव कर लिए। मैंने क्या कर लिए? नौ लाख रुपए बचा लिए। कितने साल तक यूज कर लिए? एक साल तक। बताओ फायदे में रह गया मिस्टर एक्स या नहीं? हाँ। और जब वो बिल बना रहा था, जीएसटी ऑफिसर ने कहा रुको, तुमने ये माल भेजा है, ठीक है ना, तुमने ये माल पहले हमें क्या बोला था? भेजा है, लेकिन अब क्या प्रूव हो गया? बेचा है। तो हम जो बेचने की बात करेंगे, हम ये मानेंगे तुमने ये माल पंद्रह मार्च इक्कीस को नहीं बेचा, कब बेचा है? पंद्रह मार्च बीस को बेचा है, लेकिन उसकी टैक्स लायबिलिटी कब जमा कर रहे हो?
तो एक साल का क्या दे दो आप हमें? इंटरेस्ट दे दो। क्या दे दो? इंटरेस्ट दे दो। कितने परसेंट? अट्ठारह परसेंट। क्लियर हुई ये वाली बात या नहीं? हाँ, लेकिन यहां पर फिर कई बार ऐसा भी हो सकता है, प्रोसेस समझा रहा हूं फिर लो पढ़ेंगे, कई बार ऐसा भी हो सकता है ये वाला व्यक्ति जो मिस्टर एक्स था, क्या पता ये सच बोल रहा हो कि मेरा करण अर्जुन आएंगे, लेकिन एक साल हुआ नहीं आए। और जैसे ही जैसे ही अट्ठाईस मार्च हुई, क्या हुई जी? अट्ठाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस हुई, करण अर्जुन वापस आ गए। अब क्या होगा भाई? पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को जीएसटी ऑफिसर ने क्या मान लिया
सेल
बेच दिए।
कि बेच दिए, और अब करण अर्जुन वापस आ गए। अब क्या करें
रिटर्न मान लो,
बोलो?
परचेज
अच्छा चलो, इसके बीच में स्टोरी में एक चीज और ऐड करते हैं। यहां पर कौन बैठा हुआ था? JOB WORK है या नहीं है? JOB WORK क्या रजिस्टर्ड होता है या अनरजिस्टर्ड होता है? दोनों हो सकते हैं। हम एग्जाम्पल से लेते हैं, हम मान के चल रहे हैं कि JOB WORK क्या था? रजिस्टर्ड। क्या था JOB WORK? रजिस्टर्ड। अब ये बताओ, पुराने वाले एग्जाम्पल की बात करते हैं, जब पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को माल भेजा तो टैक्स का कोई ट्रीटमेंट हुआ होगा क्या? नहीं ट्रीटमेंट हुआ होगा। और जब पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस आई तो हमने मिस्टर एक्स की क्या मान ली? वो सेल। अब जैसे ही मिस्टर एक्स की सेल मानी और JOB WORK क्या था? रजिस्टर्ड, तो JOB WORK ने कहा क्या मैं इसका I T C ले लूं, क्या मैं इसका I T C ले लूं? हमने कहा ले ले, हमने कहा ले ले I T C, क्योंकि सामने वाले से हमने क्या ले रखा है? टैक्स ले रखा है। लेकिन ये टैक्स लिया कब था बोलो जी? पंद्रह मार्च इक्कीस को। अब ये कहता है मैं I T C ले लूं, लेकिन ये बिल की डेट क्या थी इसकी भाई? बीस थी। क्या बताओ ये इसका I T C ले पाएगा? हाँ, क्या इसका I T C ले पाएगा? क्योंकि बिल की डेट क्या बनवाई थी उन्होंने?
पुरानी बनाई।
पुरानी बनवाई थी पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस, और पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस के बिलों का I T C तीस सितंबर दो हज़ार बीस तक लिया जा सकता है। अभी मैं आपको प्रोसेस में प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज बता रहा हूं।
अब अगर इसने ये I T C नहीं लिया, क्योंकि मैंने डेट जानबूझकर ये सिलेक्ट करी है, हो सकता है कोई और केस हो तो शायद आपको I T C मिल जाए। Let suppose आप अप्रैल की डेट ले लो और अप्रैल की डेट के केस में आपको I T C मिल जाए, लेकिन मैं इस केस को बता रहा हूं, इस केस में यहां पर इस JOB WORK को I T C नहीं मिला और सामने वाले सप्लायर से क्या ले लिया गया, टैक्स भी और साथ में इंटरेस्ट भी। अब let suppose अट्ठाईस मार्च को यह माल वापस आ जाता है, अट्ठाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को यह माल वापस आ जाता है, यहां पर JOB WORK क्या है जी, रजिस्टर्ड। अब ये बताओ, जब ये JOB WORK दोबारा ये माल भेजेगा, अब JOB WORK की ये सेल मानेंगे या नहीं? इसे क्या मानेंगे JOB WORK की?
जो वर्क सेल्स
इसे, क्योंकि हमने पहले इसे सेल मान लिया, किसकी, मिस्टर एक्स की, ठीक है ना। अब जब JOB WORK वापस माल भेजेगा तो then हम उसे डिलीवरी ऑफ गुड्स नहीं मानेंगे, तब हम क्या मानेंगे, सेल ऑफ गुड्स। और यहां पर किससे टैक्स लेंगे, इस JOB WORK से। और अगर डेट्स में आप कंफ्यूज हो गए तो यहां पर I T C का नुकसान किसे हो जाएगा, JOB WORK को। क्योंकि अगर नॉर्मल केस में सेल मान लो, let suppose अप्रैल का एग्जांपल ले लो, मेरे एग्जांपल में आप पंद्रह अप्रैल ले लो, पंद्रह अप्रैल की जगह, ठीक है ना, पंद्रह अप्रैल को माल गए, ठीक है, और अगले साल पंद्रह अप्रैल तक आने थे, लेकिन अप्रैल में नहीं आए, कब आ गए, मई में। तो डिपार्टमेंट ने उसे क्या मान लिया जी, सेल। और जैसे ही सेल माना तो JOB WORK ने उसका क्या ले लिया, I T C. फिर JOB WORK ने जैसे ही बीस दिन बाद जैसे ही बीस दिन बाद माल सप्लाई करा, उसे भी JOB WORK की क्या मान लिया गया, सेल। और उस सेल का जो टैक्स था वो उसने कहां से यूज कर लिया, I T C से। तो इस वाले केस में JOB WORK को कोई नुकसान है क्या? नहीं। JOB WORK को नुकसान कौन से वाले काम में है, जो ये मार्च की डेट में बता रहा हूं, जो मैं फरवरी की डेट बता रहा हूं, जो मैं जनवरी की डेट बता रहा हूं, जो मैं दिसंबर की डेट बता रहा हूं। This is a practical difficulty. और जब ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आई, अच्छा ये बताओ जेन्युइन बात थी या नहीं थी कि एक साल तक माल वापस आ जाता, एक साल तक माल वापस आ जा, JOB WORK तुम्हें पता ही है सबका काम ले लेते, ला जा आ जा, तेरा भी काम आ जा, तेरा भी काम आ जा, फिर उसके बाद तसल्ली से करते रहते, ठीक है ना। तो लेट तो हो ही सकता है ना उनसे। और इस लेट की वजह से किसका नुकसान हो रहा है,
प्रिंसिपल का।
या तो जॉब वर्कर का होगा या प्रिंसिपल का। तो यहां पर इन दोनों लोगों ने एक रिक्वेस्ट करी डिपार्टमेंट को, एक रिक्वेस्ट करी गवर्नमेंट को कि देखो गवर्नमेंट, हर बार तो ऐसा नहीं होता, एक साल बहुत टाइम होता है, एक साल में JOB WORK से माल वापस आ जाता है, लेकिन कई बार ऐसा भी हो जाता है, अभी जैसे कोरोना वायरस चल रहा है, ठीक है ना, तो लेबर वगैरह छुट्टी पर है, तो क्या पता प्रोडक्शन ना हो, ठीक है ना, और वहां पर माल हमारा रखा रहे, तो कई बार एक साल से ज्यादा समय लग जाता है। तो आप क्या करो, इस एक साल के पीरियड को बढ़ा दो। क्या करो, बढ़ा दो। उन्होंने कहा देखो अगर हम एक साल के पीरियड को बढ़ाएंगे तो इसका मिसयूज हो सकता है, ठीक है ना। उन्होंने कहा ठीक है, आप अगर एक साल के पीरियड को हर केस में मत बढ़ाओ, लेकिन जहां पर प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आ रही हैं, क्या आ रही है जी, प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आ रही है और आपके पास कोई रिक्वेस्ट लेकर जाता है तब आप इसे बढ़ा दो। तो ये वाली अमेंडमेंट आई, ठीक है ना जी, ये अमेंडमेंट आई SECTION एक सौ तैंतालीस में, और इस एक साल को बढ़ाकर क्या कर दिया गया, फर्दर वन ईयर आप बढ़ा सकते हो, लेकिन इसके लिए कमिश्नर की अप्रूवल आपको लेनी पड़ेगी। क्लियर हुई ये वाली बात या नहीं, समझ आया? बोलो। लेकिन अगर आपका कोई बिजनेसमैन है, कोई डीलर है, तो आपको क्या रिक्वेस्ट करनी है, आपको रिक्वेस्ट ये करनी है कि भाई आप जो भी जॉब वर्कर को माल जाए वो कितने दिनों में वापस आ जाए, एक साल के अंदर वापस आ जाए, नहीं तो ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी जो I T C की है ये आपके सामने दिक्कत आ जाएगी। क्लियर हुआ प्रोसेस या नहीं? बोलो। अब लो पढ़ सकते हैं? बोलो। चलिए अब की बार जो JOB WORK पे माल गया, JOB WORK पे तुम्हें क्या लगता है जनरली क्या जाता है, ये कपड़े वगैरह यही जाते हैं, कुछ भी जा सकता है JOB WORK पे? कुछ भी जा सकता है। तुम्हें पता है मेरे पास एक जहाज है टाइटैनिक, ठीक है ना, टाइटैनिक मेरे पास जहाज है, और ये जो टाइटैनिक जो जहाज है मैंने इसे भेजा JOB WORK के लिए,
हिंदुस्तानी मिली
ठीक है ना, क्योंकि पुराने जमाने का था, ठीक है ना, इसमें जंग वंग लग गया था, तो मैंने कहा कि चलो भाई इसे ना JOB WORK के लिए भेज दूं। अब ये JOB WORK के लिए गया टाइटैनिक। अच्छा टाइटैनिक जहाज मेरे पास है और मैं इसे JOB WORK के लिए भेज रहा हूं। अब जैसे ये जॉब वर्कर के पास पहुंचा, ठीक है, उसने उस पर JOB WORK करना शुरू कर दिया, ठीक है। तुम्हें क्या लगता है, टाइटैनिक जहाज मैंने भेजा था पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को, और मैंने कहा इसे अच्छा सा पेंट करके, रिपेयर डेंट पेंट करके वापस कर दे, और जैसे ही पंद्रह मार्च इक्कीस आया, तो मैंने क्या बोला JOB WORK को फोन करके कि भाई जितना पेंट हो गया उतना ठीक है, ठीक है ना, बाकी मुझे क्या कर दे, वापिस भेज दे। उसने कहा भाई ऐसा क्यों करा रहे हो? मैंने कहा भैया क्या टाइम हो रहा है, एक साल कंप्लीट होने वाला है। या बताओ टाइटैनिक जहाज के मामले में टाइम लिमिट ज्यादा मिले या नहीं मिले?
मिलेगा
क्यों मिले? टाइटैनिक जहाज क्या है हमारा?
कैपिटल।
कैपिटल गुड्स। क्या है जी? Capital goods. तो इन्होंने बोला कि भाई देखो अगर आपके कोई इनपुट्स होते हैं तो उसके लिए तो एक साल होता है, और कैपिटल गुड्स के लिए कितने होते हैं जी? Three years. कितने होते हैं जी? Three years. अब मान लो तीन साल में भी टाइटैनिक पेंट नहीं हुआ, कोई कैपिटल गुड्स में फॉल्ट लंबा होता है, ठीक है, वो कह रहा वापिस भेज दे। उसने कहा अभी तो खुला हुआ है पूरा टाइटैनिक, ठीक है ना, अब वापिस कैसे भेज दूं? उन्होंने कहा चल ठीक है, कमिश्नर के पास रिक्वेस्ट लेके जाओ, और अगर कमिश्नर कहेगा कमिश्नर कहेगा तो हम इसका जो थ्री इयर्स का टाइम लिमिट है इसे क्या कर देंगे, एक्सटेंड। कितने साल तक?
Further three year.
Two years, ठीक है। और ये भी क्या लाई गई, अमेंडमेंट लाई गई। ओरिजिनल एक्ट में कितना टाइम लिमिट था? सिर्फ एक साल और तीन साल। अमेंडमेंट आने के बाद क्या हो गया जी, वन प्लस वन और थ्री प्लस टू। क्लियर है या नहीं है? ठीक है, ऑफर होती है ना जैसे मॉल में, ठीक है, वन प्लस वन होता है और थ्री प्लस टू होता है, थ्री प्लस थ्री नहीं होता, ठीक है ना, ठीक है, क्लियर हुआ ये वाली बात। चलो ये था हमारा प्रोसेस। अब इसमें तुम्हें टेक्निकल और आगे लेके चलता हूं, ठीक है। सर लॉ तो पढ़ा दो, मैंने कहा पहले पूरा सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, फिर तो लाइनें पढ़नी है लॉ की, फिर तो कोई टेंशन ही नहीं होगी। मैं यहां पर हूं दिल्ली में, मैंने माल मंगाया गाजियाबाद से, ठीक है, मैं यहां पर दिल्ली में कहां पर हूं, लक्ष्मी नगर, ठीक है जी। मेरा जो JOB WORK है ये बैठा हुआ है बीच में यहां पर आनंद विहार। कहां बैठा हुआ है जी?
Anand
Anand Vihar, ठीक है। माल कहां से आना है मेरे को?
Ghaziabad.
Ghaziabad से। मेरी फैक्ट्री कहां है? लक्ष्मी नगर। और JOB WORK कहां है? आनंद विहार। ये मेरा JOB WORK है। अब मैं देखो क्या करता हूं, पहले गाजियाबाद से माल मंगाता हूं लक्ष्मी नगर, और लक्ष्मी नगर से उस माल को कहां कर देता हूं ट्रांसफर? आनंद विहार। क्या बताऊं मेरी ट्रेवलिंग कॉस्ट बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही? मेरा जो भाड़ा लग रहा है वो बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा? JOB WORK ये कहता है अरे बाबूजी खाली बैठे हुए हम फैक्ट्री में। मैंने कहा भाई देख पहले गाजियाबाद से माल आएगा, लक्ष्मी नगर फिर भेजूंगा। उसने क्या करा, जैसे ही गाजियाबाद से माल आ रहा था, जब लक्ष्मी नगर आएगा आएगा तो आनंद विहार के रास्ते ही। उसने कहा भाई साहब इस माल को कहां उतार दो, आनंद विहार ही उतार दो, क्योंकि आप भेजोगे बाद में मुझे ही। तो मैंने कहा चलो भाई ठीक है, अब की बार ऐसा कर लेते हैं।
अब आप बताओ, मेरा जो ये सप्लायर था, इसने बिल किसके नाम का बनाया होगा? JOB WORK के नाम का। बिल बनाया मेरे नाम का और गुड्स भेज दिए आनंद विहार। जैसे ही गुड्स उसने आनंद विहार भेजे तो सेक्शन सोलह के कान खड़े हो गए और सेक्शन सोलह ने कहा मैं तुझे I T C नहीं दूंगा क्योंकि गुड्स तेरे पास नहीं आए। मैंने कहा भाई मेरे पास नहीं आए, लेकिन मान ले ये मेरे पास आए, क्योंकि वो JOB WORK कौन किसका है? मेरा। उसने कहा तेरा नाम लिखा है इस JOB WORK पे। मैंने कहा लेकिन गया तो मेरे बिहाफ पर ही है। उसने कहा ठीक है। अब बताओ इसे I T C दे या ना दे, कब दे? अब चलो पहली बात तुम कह रहे हो दे दो। गाजियाबाद से माल चला दस मार्च को, ठीक है ना, कावड़ का समय है, भीड़ भाड़ का, ठीक है ना। दस मार्च को माल चला, JOB WORK के पास माल पहुंचा पंद्रह मार्च को, ठीक है। JOB WORK से माल मेरे पास रिटर्न होकर आया बीस जुलाई को। तो बताओ मुझे मार्च में ही I T C मिल जाएगा या जुलाई में मिलेगा?
मार्च में दे दो सर। दो वर्कर को पंद्रह मार्च,
पंद्रह मार्च।
पंद्रह पंद्रह मार्च।
मुझे I T C कब मिल जाए? मार्च में ही मिल जाए मुझे या नहीं? क्यों मिल जाए मुझे मार्च में ही? क्योंकि भाई आप ये मान लो, आप ये मान लो कि गुड्स मुझे रिसीव हो चुके हैं। क्लियर हुई कहानी? चलो अब एक दूसरी चीज इस एग्जाम्पल में समझिएगा, इसे थोड़ा सा टफ कर रहा हूं मैं। दस मार्च को गाजियाबाद से माल चला, अब की बार मेरे थ्रू ही माल जा रहा है, ठीक है ना। दिल्ली माल आया मेरे पास पंद्रह मार्च को और मैंने JOB WORK को माल भेज दिया बीस मार्च को, ठीक है। अब जो एक साल के टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं हम, मेरे पास माल वापिस आ गया अट्ठारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को। माल मेरे पास आया कब था? पंद्रह मार्च को। मैंने भेजा कब था इसे? बीस मार्च को। और माल वापिस आ गया मेरे पास कब? अट्ठारह मार्च को। बताओ मेरी सेल मान ली जाएगी या नहीं? नहीं, क्योंकि कितने कब भेजा मैंने? बीस मार्च को, और एक साल पहले मेरे पास आ गया। अब इंपॉर्टेंट केस स्टडी जो अब आपके सामने आ रही है। दस मार्च को माल चला और सीधा किसके पास पहुंचा? JOB WORK के पास। और JOB WORK के पास पहुंचा बीस मार्च को। कब पहुंचा जी? और माल वापिस आया मेरे पास अट्ठारह मार्च को। अब बताओ इसमें कुछ ट्विस्ट है, कुछ लग रहा है? दस मार्च को गाजियाबाद से माल चला, जॉब वर्कर के पास पहुंचा कब? और मेरे पास आ गया सत्रह मार्च को। बताओ,
नहीं होगा,
एक साल का पीरियड यहां से काउंट करे या यहां से काउंट करे?
बीस मार्च
अब आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा, कुछ लोग कह रहे हैं दस मार्च से, अगर दस मार्च से काउंट कर लिया तो इसकी सेल मान ली जाएगी, और अगर बीस मार्च से काउंट करा तो इसके लिए लो पढ़ना पड़ेगा या नहीं?
मान लीजिए। नहीं होगा।
अब इसकी बारीकी में चलो, आ जाओ, निकाल लो सेक्शन उन्नीस, सारे केसेस याद रहेंगे, ठीक है। कहता है taking input tax credit in respect of input and capital goods. यहां पर किसकी बात हो रही है? सिर्फ इनपुट की और कैपिटल गुड्स की सेंट फॉर JOB WORK. ये सेक्शन उन्नीस में क्यों डाली गई बात? क्योंकि सेक्शन उन्नीस किस चीज का है? I T C का है, ठीक है ना। सेक्शन उन्नीस किस चीज का है? I T C का है। सेक्शन उन्नीस किस चीज का है? I T C का, इसलिए सेक्शन उन्नीस में इस बात को डाला गया, ठीक है। अब ये क्या कहता है? The principal, यहां पर प्रिंसिपल कौन है भाई? जिसके गुड्स है मिस्टर एक्स। शेल, वर्डिंग क्या है? शेल, शेल मतलब ले लेगा। Subject to such condition, subject to such condition and restriction as may be prescribed. कौन सा रूल है? रूल पैंतालीस। भाई हम तुम्हें I T C दे देंगे, हमारे को I T C से कोई लेना देना नहीं, लेकिन जो हम प्रोसीजर बता रहे हैं लेकिन आप उसे फॉलो कर लेना। और प्रोसीजर में क्या बताया कि जब गुड्स भेजो तो साथ में क्या भेज देना? डिलीवरी चालान, ठीक है ना, ई वे बिल, और उसकी डिटेल कहां पर मेंशन कर देना? बोलो पोर्टल पर मेंशन कर देना I T C zero four के थ्रू, तो हम तुम्हें I T C दे देंगे। और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो हम तुम्हें I T C नहीं देंगे, क्योंकि जब हम तुम्हारी दुकान पर जाएंगे, फैक्ट्री में जाएंगे फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए, तो तुम्हारे पास वो गुड्स होंगे नहीं, तो क्या सबूत है तुम्हारे पास कि तुम्हारे गुड्स जॉब वर्कर के पास गए हैं? तो इसलिए इसके लिए आप प्रोसीजर फॉलो कर लेना। क्लियर है मेरी बात? ठीक है जी। As may be prescribed be allowed input tax credit on input sent to a job worker. जो तुमने इनपुट जॉब वर्कर को भेजे हम उस पर भी तुम्हें I T C दे देंगे, ठीक है जी। मैंने कहा अच्छा।
अब एक बात और इसमें मैं ऐड करता हूं, ठीक है ना, not with standing, क्या बोला जी इन्होंने, ओवर रूल कर रहा है, anything contained in clause B of subsection two of section sixteen. Section sixteen two की क्लोज बी में क्या था कि गुड्स रिसीव होने चाहिए, और SECTION nineteen उसे क्या कर रहा है, ओवर रूल कर रहा है। कहता है the principal shall be entitled to take credit of input tax on input even if, क्या बोला जी, even if the inputs are directly, क्या बोला जी, input are directly sent to a job worker for job work without being first brought to his place of business. तो मतलब कि अगर JOB WORK को डायरेक्ट भी माल भेज दोगे तब भी आपको हम उसका I T C दे देंगे। कोई दिक्कत है यहां तक? मिल रहा है JOB WORK को I T C, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब इन्होंने क्या कहा, अब देखो कई बार ऐसा भी होता है बिजनेस में, अगर आपको पता हो, मेरा JOB WORK का कहां पर है जी, शाहदरा में, आनंद विहार। मेरा JOB WORK कहां पर है, आनंद विहार। मैंने कपड़ा भेजा JOB WORK को कि भाई इस पे डाई कर दे, इस पे प्रेस कर दे, इस पे स्टिचिंग कर दे, कुछ भी कर दे, ठीक है, और इसके बाद इसे पैक करके मैं तेरे पास से मंगा लूंगा। अब एक व्यक्ति मेरे पास आता है, मेरे पास आता है, वो कहता है कि साहब जो शर्ट है वो दे दो। मैंने कहा भाई साहब स्टॉक में तो है नहीं। उसने कहा स्टॉक में कब आएंगी? मैंने कहा भाई साहब मेरा जो माल रखा हुआ है वो रखा हुआ है किसके पास, JOB WORK के पास। मैंने JOB WORK को फोन करा, मैंने कहा हाँ भाई माल रेडी है क्या? उसने कहा हाँ सर बिल्कुल रेडी है, मंगा लो। मैंने कहा मंगा कैसे सकता हूँ? मैंने कहा भाई साहब मेरी तो अभी लेबर नहीं है, कल आएगा माल तो आप कल ले जाना। मैं अपने डीलर को क्या बोल रहा हूँ, कल ले जाना। उसने कहा भाई साहब मेरी दुकान पे माल खत्म हो गया, मुझे तो अभी चाहिए। मैंने कहा भाई अगर तुझे अभी चाहिए ना तो तू JOB WORK के यहां से उठा ले। होता है ऐसा या नहीं होता? हाँ, मैं उठवा सकता हूं अपने JOB WORK के यहां से। अब जैसे ये JOB WORK के यहां से उठाने गया माल, वहां पर बैठा था जीएसटी ऑफिसर, ठीक है ना। उसने कहा हाँ भाई क्या कर रहे हो तुम, ये माल उठा के लेके जा रहे हो? उसने कहा हाँ माल उठा के लेके जा रहे हो। तुम्हें किसने आदेश दिया जो माल उठाने का? उसने कहा भाई साहब हमने माल खरीदा है। हमने क्या करा है, खरीदा है। किससे खरीदा है? कपिल जैन से, जो कि लक्ष्मी नगर में। उसने कहा भाई देख लक्ष्मी नगर से तूने खरीदा होगा, लेकिन मैं यहां से माल की डिलीवरी होने। मैंने कहा तुझे क्या दिक्कत है भाई जीएसटी ऑफिसर? उसने कहा जीएसटी के लो में माल की डिलीवरी जो होती है वो वहीं से होती है जो रजिस्टर्ड प्लेस हो। क्या हो जी? रजिस्टर्ड प्लेस हो।
और JOB WORK, तू बता तेरा रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है क्या? उसने कहा मैं तो गरीब इंसान, मैं तो क्या हूं, अनरजिस्टर्ड। क्या हूं मैं तो? उसने कहा भाई साहब यहां से माल की डिलीवरी होगी ही नहीं, यहां से अगर माल की डिलीवरी होगी तो सिर्फ यहां से माल कपिल जैन के यहां पर जाएगा, लेकिन यहां से माल सेल नहीं होगा। क्लियर हुई बात या नहीं? मैंने कहा ऐसे तो दिक्कत हो जाएगी भाई, JOB WORK करके यहां से माल उठवाते तो नहीं। मैंने जीएसटी हेल्प डेस्क में फोन करके पूछा, ठीक है, मैंने कहा मुझे ऐसे ऐसे माल उठवाना है, बताओ इसका कोई तरीका। उन्होंने कहा एक ही तरीका है, अपने JOB WORK को जो कि तुम्हारा आनंद विहार में है, शाहदरा में है, दिल्ली में है, इसे क्या कर लो, अपना एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस दिखा दो। क्या दिखा दो जी? एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस दिखा दो। और जैसे ही तुम उसे एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस दिखा दोगे तो अब तुम वहां से माल बेच सकते हो। क्या कर सकते हो? वहां से माल बेच सकते हो। तो ध्यान रखना, जो वर्कर के यहां से या तो माल वापस आएगा या मैं वहां से माल बेच भी सकता हूं, लेकिन बेचने के लिए क्या शर्त है? एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस वो होना चाहिए। अच्छा, मैंने इसे क्या कर दिया, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में ऐड कर दिया। कोई दिक्कत आई क्या? नहीं। और मैंने वहां से माल की डिलीवरी भी कर दी, कोई दिक्कत नहीं। अब मेरा एक JOB WORK तुम्हें पता है कहां पर है? मोहन नगर गाजियाबाद। कहां पर है जी? मोहन नगर गाजियाबाद। और मेरा बिजनेस कहां पर है जी? लक्ष्मी नगर दिल्ली। अब एक मोहन नगर गाजियाबाद में एक व्यक्ति, उसने कहा माल खरीदना है, मैंने कहा लक्ष्मी नगर आ जाओ। उसने कहा तुम्हारा JOB WORK तो यहीं पर है और यहां पर माल रेडी भी है, तो मैं यहीं से उठा लेता हूं गाजियाबाद से। उसने कहा गाजियाबाद से उठा लेता हूं। मैंने कहा हाँ उठा ले, गाजियाबाद से उठा ले। JOB WORK, JOB WORK क्या था जी यहां पर? अनरजिस्टर्ड। क्या था? अच्छा, मेरा JOB WORK गाजियाबाद में अनरजिस्टर्ड है, मैं दिल्ली में रजिस्टर्ड हूं, क्या मैं JOB WORK के लिए माल भेज सकता हूं या नहीं? मैं भेज सकता हूं या नहीं? क्या JOB WORK काम कर सकता है या नहीं? अरे नहीं सर, कैसे कर लेगा JOB WORK काम? ये गाजियाबाद में है, ये JOB WORK मुझे क्या दे रहा है, सर्विस दे रहा है या गुड्स दे रहा है? सर्विस। तो क्या ये इंटर स्टेट सर्विस कर सकता है दिल्ली में विदाउट रजिस्ट्रेशन? अरे तुम तो रजिस्ट्रेशन ही भूल गए। कर सकता है।
सर्विस वाला कर सकता।
सेक्शन चौबीस में मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन था इंटर स्टेट के लिए, लेकिन वहां पर एक नोटिफिकेशन आई थी सेक्शन तेईस टू में, नोटिफिकेशन नंबर टेन, जिसने सर्विस वालों को माफ, तो भाई कर सकता है या नहीं? कर सकता है या नहीं? अब ये अनरजिस्टर्ड था मोहन नगर गाजियाबाद वाला, इसके यहां पर भी जीएसटी ऑफिसर बैठा था, इसने कहा यहां से डिलीवरी नहीं होगी। मैंने कहा क्यों नहीं होगी यहां से डिलीवरी? उसने कहा डिलीवरी के लिए क्या होना चाहिए?
Additional place of business. मैंने फिर सोचा एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बना दूं। मैं दिल्ली में हूं, क्या मोहन नगर गाजियाबाद को एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बना सकता हूं? हाँ बना सकता हूं। फिर क्या करूं?
रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा।
फिर मैंने हेल्प डेस्क पे फोन करा, ठीक है। हेल्प डेस्क वालों ने बताया आप इसे एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं बना सकते, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस सिर्फ एक स्टेट में ही बनता है। तो मैंने कहा, उसने मुझे एक अलग सा ओपिनियन दिया, उसने कहा ऐसा करो यूपी में एक रजिस्ट्रेशन लो और फिर JOB WORK को additional place of business add करो। मेरी बात को समझ रहे हो? यूपी में पहले क्या लो, एक रजिस्ट्रेशन लो और फिर मोहन नगर में जो आपका जॉब वर्कर है इसे क्या करो, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस में ऐड करो। मैंने कहा भाई ये क्या बात हुई, तू दो दो प्लेसेस को कराने के लिए करा है। मैंने कहा अगर मैं इसकी इससे अच्छा अगर मैं अपने जॉब वर्कर को मैं अगर अपने जॉब वर्कर को कन्विंस कर दूं कि भाई तू ही रजिस्ट्रेशन ले ले, तू ही क्या कर ले, तू ही रजिस्ट्रेशन ले ले। उसने कहा, मैंने जॉब वर्कर को बोला, मैंने कहा रामू तुम आज के बाद GST में रजिस्ट्रेशन लोगे। उसने कहा बाबूजी अपने को नहीं पता क्या GST, क्या अपने को कुछ नहीं पता, अपने को तो पता है पांच रुपए पीस आपसे लेना है, ठीक है, अपने को सीए के चक्कर नहीं काटने। मैंने कहा रामू तू GST रजिस्ट्रेशन ले ले, अपने पेपर दे दे तू बस मुझे, भाई नाम तो तेरे से ही लूंगा। मैंने कहा पेपर दे दे, वो कह रहा हाँ वो जो मर्जी ले लो, पर अपन लोग रिटर्न पिटर्न कुछ नहीं भरेंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं इस वाले केस में अपने जॉब वर्कर को कन्विंस कर सकते हैं और उसे क्या बना दे वहां पर, रजिस्टर्ड, ठीक है, उसकी रिटर्न वगैरह खुद ही फाइल कर ले, ठीक है ना। और वहां से हम क्या कर सकते हैं फिर सेल। तो इसका मतलब सेल दो ही जगह से होगी, या तो जॉब वर्कर क्या हो, रजिस्टर्ड हो, या जॉब वर्कर क्या हो जी, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस हो। क्लियर हुई कहानी? या तो जॉब वर्कर के यहां से माल वापस आएगा या वहां से बेचा जाएगा, लेकिन कितने दिन में, एक साल के पीरियड में, या तो बेच दो या वापस मंगा लो। क्लियर हुई कहानी यहां तक या नहीं? हाँ जी, चलो। तो अब बताओ यूपी के अंदर एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बनाना ज्यादा आसान है या जॉब वर्कर को ही कन्विंस कर दो? जॉब वर्कर को ही कन्विंस कर दो, ठीक है ना जी। चले, हाँ हाँ, वो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस कब बनाना पड़ेगा? अगर जॉब वर्कर ढीठ है, कहता मैं तो नहीं दूंगा अपने डॉक्यूमेंट, ठीक है ना, तो फिर क्या करना पड़ेगा, फिर उसे एडिशनल एक प्रीमिसेस बनानी पड़ेगी, फिर उसे एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस बनाना पड़ेगा। चलिए आ जाए लो पर।
तो I T C लेने में तो अपने को कोई दिक्कत नहीं है, I T C तो डायरेक्ट भी मिल जाएगा, बट शर्त की क्या है, टाइम पीरियड। एक तो प्रोसीजर फॉलो कर लो जी आप, और प्रोसीजर फॉलो करने के साथ साथ एक साल के अंदर अंदर वो आपके गुड्स आ जाए। तो क्या कहता है, where the input sent for job work are not received back, ठीक है ना, by the principal after completion of job work और अदरवाइज, या तो JOB WORK कंप्लीट होने के बाद आ जाए या ऐसे के ऐसे ही आ जाए, और are not supplied from, या तो वहां से क्या हो जाए जी, सप्लाइड हो जाए, from the place of business of the job worker in accordance with in. अब JOB WORK के यहां से सप्लाई होने के लिए इन्हें कौन से सेक्शन को पढ़ना पड़ेगा, एक सौ तैंतालीस को। कहता है या तो वापस आ जाए या वहां से क्या हो जाए जी, सेल, सेल हो जाए। सेल कैसे हो जाए, क्लोज ए के अंदर सेल हो जाए या क्लोज बी के अंदर सेल हो जाए। कितने दिन के अंदर, विद इन वन ईयर और बीइंग सेंट आउट। एक बार पढ़ ले इसकी क्लोज एक सौ तैंतालीस वन निकाल लो जी, एक सौ तैंतालीस वन। इस सेक्शन का नाम ही है JOB WORK प्रोसीजर। देखिए किसी टीचर के पढ़ाने और सेल्फ स्टडी में सिर्फ यही फर्क होता है कि अगर आप जीएसटी एक्ट को सेल्फ स्टडी करते तो शायद आप जब सेक्शन उन्नीस पढ़ रहे होते तो शायद एक सौ तिरालीस ना पढ़ रहे होते, और जब एक सौ तिरालीस पढ़ रहे होते तब सेक्शन उन्नीस ना पढ़ रहे होते, क्योंकि कोई मेल ही नहीं है इनका। मेरा तो गवर्नमेंट को कहना था कि जब सेक्शन एक सौ तिरालीस में बात लिखी है, इतनी दूर जाके क्यों लिखी, उन्नीस में ही लिख देते, उन्नीस के पास ही लिख देते। गवर्नमेंट कह रही नहीं, उन्नीस है I T C का, ठीक है, एक सौ तिरालीस है मिसलेनियस, ठीक है। तो ये तो हमें ढूंढ के लाना पड़ता है कि उन्नीस को एक सौ तिरालीस के बराबर में बिठा के समझाओ, ठीक है। Job work procedure, a registered person hereafter in this section referred to as principal, आज के बाद हम इसे क्या बोलेंगे, principal, may under intimation and subject to such condition as may be prescribed send any inputs। क्या कर सकता है जी वो, कोई भी इनपुट्स और कैपिटल गुड्स भेज सकता है विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स। क्या बोला जी कि हालांकि शेड्यूल वन ये कहता है कि जब भी तुम कोई गुड्स भेजोगे तो हम उसे सप्लाई मान लेंगे, चाहे पैसे लो या मत लो। लेकिन यहां पर इसे क्या दिया गया, स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया कि आप बिना पेमेंट करे टैक्स की आप अपने इनपुट और कैपिटल गुड्स को भेज सकते हो to a job worker for job work and from there subsequently send to another job work and likewise and. अब ऐसा भी हो सकता है, JOB WORK की एक चैन होती है भाई। पहले जैसे मैंने अपना JOB WORK पे माल भेजा डाई के लिए, अब उसने तो डाई कर दिया, लेकिन डाई के बाद उसे प्रेस भी तो होना है, चरक भी तो होना है, ठीक है ना। तो मैंने उसे प्रेस और चरक के लिए दूसरे को भेजना है। अब ऐसे थोड़ी करूंगा, पहले डाई के लिए भेजा फिर मंगाया, फिर चरक के लिए भेजा फिर मंगाया, ऐसे तो नहीं करूंगा ना। तो वो कह रहा है कि आप एक जॉब वर्कर को भेज दो, फिर वहां से दूसरे को भेज दो, वहां से तीसरे को भेज दो, आप ऐसे भी कर सकते हो।
कर सकते
क्लियर है?
साइकिल।
क्लियर है जी? आगे चले। कहता है and likewise and shall bring back, क्या कर ले जी, वापस मंगा लेना after completion of job work और अदरवाइज, ठीक है, और कैपिटल गुड्स अदर देन। अब यहां पर एक बात और आ गई बेटा, मैंने तुम्हें लास्ट क्लास में एग्जांपल दिया था इसकी डाई का, ठीक है ना। हमारी बोतल की डाइज होती है या किसी को खाचा बोलते हैं हम जिसे। अब मैंने अपने जॉब वर्कर को क्या बोला, भाई ये जो डाई है ना हमारी, ये जो डाई है ना, ये ना घिस गई है, ये जो डाई है इसे घिस गई है, इसकी थोड़ी सी ना खराद कर दे, ठीक है ना, कुछ ऐसा वर्ड यूज करते हैं कि जिससे कि उसमें पूरी दोबारा शेप आ जाए। उसने कहा हाँ कर दूंगा, लेकिन वो जो जॉब वर्कर है ना, वो ये कहता है कि भाई देख कर तो दूंगा, लेकिन इसमें तेरी डाई टूटने का भी खतरा है। उसने कहा कोई बात नहीं भाई, कराना तो है ही, कराना तो है ही, अब टूटेगी तो टूटेगी। अब मैंने अपने जॉब वर्कर को कैपिटल गुड्स भेजा। डाई क्या होती है? Capital goods. मैंने कैपिटल गुड्स भेजा, वो JOB WORK कर रहा था, ठीक है ना, लेकिन वो घर से आज लड़कर आया था, वो डाई टूट गई, वो डाई टूट गई। अब वो जैसे ही डाई टूटी, उसने मुझे फोन करा, साहब आपकी ये डाई टूट गई है। मैंने कहा भाई टूट गई है, मैंने भेजा कब था? पंद्रह मार्च को दो हज़ार बीस। वो JOB WORK करे जा रहा था उस पर, और सोलह अप्रैल दो हज़ार बीस को फोन आया कि ये डाई टूट गई है। जब मैंने डाई भेजी थी वो थी दस लाख रुपए की, और जब वो डाई टूट गई, मैंने कहा इसकी कीमत कितनी है? उसने कहा दस रुपए किलो के हिसाब से जाएगी, ठीक है, कहो तो तुम्हारे पास भेज देता हूं। तो मैं क्या बोलूंगा उस जॉब वर्कर को, तू ऐसा कर वहीं से बेच दे स्क्रैप में।
अब उसने वहीं से उसे स्क्रैप में भेज दी। यहां पर कौन बैठा हुआ था मेरी फैक्ट्री के बाहर? ऑफिसर। वो कहता है ये डाई आएगी। मैंने कहा भाई ये डाई अब नहीं आएगी, ठीक है ना, क्योंकि ये डाई टूट गई है। उसने कहा नहीं आएगी तो मैं इसे क्या मानूंगा तेरी? मैंने कहा तू इसे सेल नहीं मानेगा, क्योंकि हर चीज में हर बात नहीं लगाते। यहां पर कैपिटल गुड्स में डाइज, मोल्ड्स, ये सब क्या है? एक्सेप्शन है। क्या है जी? एक जगह और पढ़े थे हमने एक्सेप्शन, याद है? पढ़े थे या नहीं? बोलो, सेक्शन अट्ठारह छह में पढ़े थे, तो यहां पर भी वो एक्सेप्शन है। तो क्या बोलता है ये कि ब्रिंग बैक, वापस कौन आएंगे? इनपुट और कैपिटल गुड्स, करण और अर्जुन आएंगे दोनों वापस, ठीक है ना। Other than moulds and dies, mould और डाइज वापस नहीं आएंगी। जिग्स एंड फिक्चर और tools within one year and three year respectively, और they are being send out to any of his place of business without payment of tax. Clear है या नहीं है? बोलो, यहां तक कोई डाउट? चलो बी पढ़ लेते। ए ए तो क्या है, भेज दो और वापस मंगा लेना एक साल में। बी में क्या फैसिलिटी दी गई है JOB WORK को कि तुम यहां से क्या कर दो, सेल कर दो। क्या कर दो? Supply such inputs after completion of job work और अदरवाइज और capital goods other mould and dies within one year and three years of their being sent out from the place of business of a job worker on payment of tax within India. ठीक है ना जी? और विद और without payment of tax for export as the case may be. आप यहां से एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, अपने को कोई टेंशन नहीं, ठीक है ना। JOB WORK के यहां से तुम एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। अपने को तो एक ही सिद्धांत चाहिए, या तो वो माल बिक जाए, या वो माल एक्सपोर्ट हो जाए, या वो माल वापस आ जाए, ठीक है ना। Provided that the principal shall not supply the goods from the place of business of a job worker in accordance with this provision of this clause unless the said principal declare। लेकिन वहां से बेचने के लिए क्या चाहिए हमें? डिक्लेरेशन चाहिए कि the place of business of the job worker in the additional place of business except in, ठीक है ना, इन ए केस। वो हमारा क्या होना चाहिए? एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस होना चाहिए। अब हुआ क्या, कुछ गुड्स ऐसे थे जो खराब हो जाते, स्पेसिफाइड गुड्स थे। गवर्नमेंट ने क्या कहा कि तुम JOB WORK के यहां से बेच भी सकते हो। मैंने कहा मैं बेचूं कैसे, मेरा वो एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है ही नहीं, और मैं एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस इसे बनाना भी नहीं चाहता, क्योंकि मेरे JOB WORK तो डेली डेली बदलते रहते हैं। अब JOB WORK को ये बड़ी समस्या आई, उन्हें काम नहीं मिल रहा, तो उन्होंने गवर्नमेंट से बोला कि साहब ये तो तुमने हमें अलग फंसा दिया, अब JOB WORK पे हमारे पास काम ही नहीं आ रहा। गवर्नमेंट ने कहा देखो अगर ऐसा कभी कुछ होगा तो हम रिलैक्सेशन दे देंगे कुछ गुड्स के लिए कि जिसे तुम JOB WORK के यहां से बेच सकते हो। तुम JOB WORK के यहां से क्या कर सकते हो जी, sell out कर सकते हो without mentioning additional place of business.
Sale out additional place
Government ने कहा लेकिन इसके लिए हम क्या लाएंगे, नोटिफिकेशन लाएंगे, और आज की डेट में अभी तक ऐसी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, ठीक है। लेकिन JOB WORK को यह आश्वासन आया है, ठीक है। तो क्या बोला है, where the job worker is registered under section twenty five, मतलब कि एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है फिर भी बेच सकते हैं, कब, जब वो खुद रजिस्टर्ड हो। और where the principal engage in the supply of such goods as may be notified by the commissioner till now, ठीक है ना, नो नोटिफिकेशन, ठीक है, कोई नोटिफिकेशन नहीं है। इसमें बेटा एक अमेंडमेंट आई, अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार अठारह से, provided further that the period of one year and three years may on sufficient cause being shown by extended by the commissioner for a further period not exceeding one year and two year. Clear हुआ? एक सौ तैंतालीस का प्रोसेस क्लियर हुआ? उन्नीस का प्रोसेस चल रहा है, आ जाए दोबारा उन्नीस पे, बोलो जी, आ जाओ बेटा। इसमें एक इंपॉर्टेंट है, अब तुम्हारी अटेंशन चाहिए मुझे, जहां के लिए मैं तो बेटा हम क्लोज ए और क्लोज बी के तरीके से JOB WORK के यहां से बेच भी सकते हैं या वापस मंगा भी सकते हैं या एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। शर्त कितनी होनी चाहिए बस, या तो वो रजिस्टर्ड हो, एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस हो, या वो नोटिफिकेशन हो, नोटिफाइड गुड्स हो।
या एडिशनल प्लेस में नोटिफिकेशन नोटिफाइड।
क्लियर है? अब ये कहता है it shall be deemed that such input have been supplied by the principal to the job worker on the day when he said inputs were sent out. अगर ये वापस नहीं आए तो हम क्या मान लेंगे, ये गुड्स सेल हुए। और कौन सी डेट को सेल हुए?
पुरानी डेट को जब वापस जब
जिस दिन ये गुड्स सेंट आउट हुए थे। समझ आ रही है मेरी स्टोरी? अगर पंद्रह मार्च को हमने गुड्स भेजे और तुमने पंद्रह मार्च से पहले ना तो वापस करे और ना ही वहां से सेल करे, तो हम पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को सेल मान लेंगे। और ये सेल मानी कब जाएगी? पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को। इक्कीस की डेट में मानी जाएगी कि सेल हो गई पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को। मेरी बात को समझ रहे हो या नहीं? और इससे नुकसान मैंने तुम्हें क्या बता दिया, एक साल का क्या देना पड़ जाएगा। और इंटरेस्ट से बड़ी बात, वो JOB WORK अगर रजिस्टर्ड हुआ तो उसे I T C नहीं मिलेगा, और जब वो दोबारा भेजेगा तब उस पर टैक्स लग जाएगा। तो दो नुकसान है अगर एक साल के अंदर, और अगर वो अनरजिस्टर्ड है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता।
तब तो हमारी क्या मान ली जाएगी? सेल। अब इन्होंने कहा सर एक एग्जाम्पल में क्या होगा? मैंने कहा इसमें मोटा नुकसान होगा। एक एग्जाम्पल और बना रहा हूं मैं तुम्हारे लिए, समझना। Mister X job worker unregistered, क्या जी? अनरजिस्टर्ड, ठीक है। मिस्टर एक्स ने भेजा पंद्रह मार्च को दो हज़ार बीस को, माल वापस नहीं आया, क्या मान लिया गया इसे?
Sale
sale. कब माना गया? पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को। JOB WORK ने माल वापस भेज दिया दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को। अब क्या होगा?
sale return.
ये कह रहे सेल रिटर्न।
ये अनरजिस्टर्ड पर अगर आर सी एम होगा तो फिर आप
आर सी एम छोड़ो ना यार, अभी इतना डिफिकल्ट मत बनाओ, ठीक है।
क्या है मिस्टर, समझ में नहीं आया।
मिस्टर एक्स ने पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को माल भेजा JOB WORK को। JOB WORK क्या था? अनरजिस्टर्ड। जब एक साल बीत गया, पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को मिस्टर एक्स की क्या मान ली गई? सेल मान ली गई। JOB WORK की क्या मान ली गई? परचेज। ये तो I T C ले नहीं पाएगा क्योंकि ये क्या है? भी दस अप्रैल को, दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को इसने वापस कर दिया क्योंकि JOB WORK के लिए आया था, वापस कर दिया। अब क्या होगा?
वो सेल अनरजिस्टर्ड से मानी जाएगी।
फिर उसको डबल टैक्स हो जाएगा।
क्या हो जाएगा इसमें?
अनरजिस्टर्ड से परचेज ही मानी जाएगी,
अनरजिस्टर्ड से परचेज तो मानी जाएगी, लेकिन इसका तो नुकसान हो गया,
टैक्स का नुकसान
इसका टैक्स का नुकसान हो गया। तो भाई ये बात ध्यान रख लो, कुछ भी करके एक साल के अंदर माल वापस मंगा लेना। समझ आई? ठीक है ना? क्योंकि ये डेट्स जो मैं आपको बता रहा हूं ये बड़ी खतरनाक बता रहा हूं। पंद्रह मार्च, मार्च का महीना, फरवरी का, जनवरी। ये बात अगर अप्रैल में होती, मई में होती, जून में होती तो शायद कोई दिक्कत नहीं थी। क्लियर है? बोलो।
सर ये दस तारीख को ये वापस आएगा तो दोबारा इसकी सेल दोबारा इसको।
इसका दो दिन दिक्कत
दोबारा सेल क्यों? अब तो JOB WORK की क्या मानी जा रही है?
सेल मानी जाएगी
सेल मानी जा रही है। दोबारा क्या? JOB WORK के यहां से तो पहली बार सेल मानी जा रही है। ठीक है? तो बेटा जब लोगों को पढ़ते हो तो थोड़ा सा ये चीज समझ लो, ठीक है ना, नहीं तो आपको ये दिक्कत आ जाएगी। तो जो व्यक्ति JOB WORK में डील करता है चाहे कुछ भी कर ले, लेकिन उसे JOB WORK से माल एक साल में वापस मंगा ले, चाहे आधा अधूरा मंगा ले, दोबारा भेज दे।
सर। इसमें जैसे कि ये है कि सेल कर दिया उसने, सेल माने गई, ठीक है, स्टॉक जिसने एक साल के बाद सेल कर दिया, अब सेल मानी गई, एक साल के बाद यदि नहीं आया वापस स्टॉक, तो ये इसकी इन्वेंट्री में क्या शो करेगा फिर जो वापस आया ये?
हम्म किसकी? जब अब जब वापस आया तो तब क्या सेल क्या मानेगा? परचेज
तो ये किसी डबल डबल बन जाएगी पर तो इसका तो नुकसान ही है इसका डबल डबल।
बिल्कुल बन जाएगी। अरे भाई गवर्नमेंट ने क्या कहा, करण अर्जुन को एक साल के अंदर बुला लो, ठीक है ना, नहीं तो दिक्कत आएगी आएगी।
नहीं,
है है ना।
अपने गुड्स की सेल और परचेज हो जाएगी।
बिल्कुल हो जाएगी जी, ये मैं नहीं कह रहा, ये लोग कह रहा है, ठीक है।
तो तो इनकम टैक्स के हिसाब से भी ज्यादा बर्डन अब एक करोड़ का स्टॉक होगा, एक तो वहां दे दी उसने, उसके बाद ये कर दिया, वो तो लुट जाएगा,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बर्डन है, हाँ बिल्कुल होगा जी, बिल्कुल बिल्कुल होगा, बिल्कुल, ठीक है। क्लियर हुआ ये वाला? ठीक है। और गवर्नमेंट चाहती है ऐसा हो, क्योंकि रीजन क्या है, अगर तुम ऐसे इत, इतने पैनल प्रोविजन ना बनाए जाए तो तुम्हारे माल JOB WORK के यहां से वापस आएंगे नहीं।
नहीं आने वाले।
आ जाओ आगे। <coughs> Provided that where the input are sent directly to a job worker, इसे इंपॉर्टेंट मार्क करो, जो मैं एग्जांपल छोड़कर आया था वो अब आ रहा है। Provided that where the input are sent directly to a job worker, the period of one year shall be counted from the date of receipt of input by the job worker. याद आया वो एग्जांपल? दस मार्च को माल गया गाजियाबाद से, JOB WORK था चेन्नई में, कहां था जी? चेन्नई में। JOB WORK के यहां पर माल पहुंचा पच्चीस मार्च को, कब जी? इसने JOB WORK करके ओनर को माल वापस दे दिया बीस मार्च को, कब जी? बीस मार्च को। एक एक साल कहां से काउंट करोगे? कहां से करेंगे? पच्चीस से। किस केस में करेंगे? क्योंकि ये गुड्स डायरेक्टली सेंट हुए, और जब कोई गुड्स डायरेक्टली सेंट होते हैं तब रिसीविंग की डेट ली जाती है। मेरी बात समझ में आई? और अगर ये गुड्स मैं भेजता, अगर ये गुड्स मैं भेजता दिल्ली से बीस मार्च को, चेन्नई में मिले इसे जाकर पच्चीस मार्च को, और वापिस आ गए तेईस मार्च को, कब आ गए जी? तेईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। अब कौन सी डेट लेंगे एक साल के लिए? बीस मार्च। समझ आई कहानी या नहीं? यहां पर अन्याय कर रहे हैं, कह रहे अगर डायरेक्टली भेजोगे तो वो डेट लेंगे जिसमें जो वर्क रिसीव करे, और तुम भेजोगे तो वो डेट लेंगे जिस दिन तुमने भेजे। क्लियर है मेरी बात या नहीं? हाँ, खुली दिमाग की नशे या नहीं? बेटा लॉ को ऐसे ही पढ़ना है।
इनका मकसद क्या है ऐसा करना?
हाँ, इन्होंने कहा इनका मकसद क्या है भाई? अगर हम डायरेक्टली माल भेजते हैं JOB WORK को, हमें क्या पता कब मिलेगा। जब उसे मिला, जब उसे मिला तभी तो अल्टीमेटली I T C हमने रिसीव करा होगा।
पहले वाले एग्जाम्पल में दस मार्च को माल गया गाजियाबाद से, मेरे JOB WORK को माल मिला पच्चीस मार्च को। मैं I T C कब लूंगा, दस मार्च को या पच्चीस मार्च को? एक तरीके से पच्चीस मार्च को, क्योंकि गुड्स की डिलीवरी कब रिसीव हुई, पच्चीस मार्च को। लेकिन अगर मेरे पास गाजियाबाद से पहले दिल्ली माल आया और दिल्ली माल आ गया मेरे पास बीस मार्च को, तो मैं I T C कब ले लूंगा? और मेरा माल गया चेन्नई JOB WORK के पास, पच्चीस मार्च को पहुंचा, तो गवर्नमेंट कहती है हमें इससे मतलब क्या, तूने I T C कब ले लिया था, बीस मार्च को ले लिया था, तो हम एक साल का पीरियड यहां से काउंट करेंगे। हाँ बेटा, या तो लॉजिक ढूंढ लो, ठीक है, नहीं मिलता है तो कुछ ना कुछ बना लो, ठीक है। मेरे को इसमें ये लॉजिक लग रहा है, समझ आई ये वाली बात या नहीं? हाँ बेटा, इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लोगे? हाँ हम्म तो JOB WORK को कोशिश क्या करनी है, माल कैसे भिजवाओ, डायरेक्टली भिजवाओ, ठीक है ना, क्योंकि डायरेक्टली में पीरियड वहां से काउंट होगा। चले आगे आ जाओ जी। अब बेटा जैसे मैंने वन टू थ्री पढ़ा है ना बेटा, ये वन टू थ्री मैंने पढ़ा है इनपुट्स के लिए, किसके लिए? ऐसे ही four five six capital goods के लिए, ठीक है ना, क्योंकि जब आप वन टू थ्री देखोगे उसमें किस चीज की बात हो रही थी, इनपुट्स की। अब देखो वही बात कैपिटल गुड्स की, the principal shall subject to condition and restriction, input tax credit on capital goods. फिर यहां पर वही बात आ गई, ठीक है ना, कि कैपिटल गुड्स को डायरेक्टली भी भेज सकता है, ठीक है। फिर यहां पर वही बात आ गई, where the capital goods sent for the job worker are not received back in three years, वही बात आ गई या नहीं आ गई, बोलो जी। हाँ, फिर इसका वही वाला प्रोविजो आ गया जो मैंने अभी समझाया था कि कहां से काउंट होंगे, तीन साल, ठीक है। हम्म फिर उसके बाद सबसेक्शन सेवन, सबसेक्शन सेवन कहता है ये सारी कहानी, ठीक है, not with anything contained in subsection three और subsection six shall apply to a mould, dies, jigs, fixture और टूल्स, ठीक है ना जी। क्लियर हुआ या नहीं? फिर लास्ट में एक्सप्लेनेशन दे दी कि प्रिंसिपल का मतलब वो मत मान लेना सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल, ठीक है ना, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल मत मान लेना। प्रिंसिपल का मतलब होता है mean the person referred in section one forty three, ठीक है जी। कभी कोई सी स्टूडेंट प्रिंसिपल का मतलब वही मान ले जो उनके बॉस होते हैं ऑफिस में, ठीक है। हम्म क्लियर हुआ? वन फोर्टी थ्री को भी फिनिश कर ले, चलो।
सर मेरे क्वेश्चन सर, जैसे हम लोगों ने डिलीवरी चलन बनाया जो को भेजने के लिए,
अभी प्रोसीजर के लिए रूल पैंतालीस देख लेंगे, ठीक है, पहले लो पढ़ ले, ठीक है ना। टीचर को जब भी फंसाना हो प्रोसीजर पूछ लो, क्योंकि टीचर ज्यादातर प्रोसीजर जनरली पता नहीं होती अगर क्लाइंट ना हो तो, ठीक है ना। और टीचर को महारत होती है लो पे, ठीक है ना, कि भाई देखो लो में ये लिखा है, ठीक है, हाँ, कोई बात नहीं, प्रोसीजर भी बताऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। अच्छा अब ये बताओ, अब मेरे पास जीएसटी ऑफिसर आ गया चेकिंग के लिए, उसने कहा भाई साहब एक करोड़ का माल है, ठीक है ना, एक करोड़ का आईटीसी लिया हुआ है तुम्हारे पास, और क्या कहते हैं गुड्स है पचास लाख के, बताओ पचास लाख के कहाँ है? मैंने कहा पचास लाख के JOB WORK पे। वो गया JOB WORK के पास, उसने कहा हाँ भाई ला अकाउंट्स वगैरह ला, ये पचास लाख का तेरे पास स्टॉक है। क्या उसके पास अकाउंट्स होंगे? हाँ, उसके पास अकाउंट्स होंगे मेंटेन कि पचास लाख का स्टॉक है, इसमें इतना ये रॉ मटेरियल है, ये इसकी कीमत है।
डिलीवरी चलान ही होगा
हाँ, उसने भेज दिया मेरे पास, बाबूजी अपने को कुछ नहीं पता, अपने को पांच रुपए पीस मिलता है, ठीक है ना। प्रिंसिपल के पास जाओ, उसे पता होगा। प्रिंसिपल के मेरे पास आया, उसने कहा हाँ जी बताओ, पचास लाख का स्टॉक तुम्हारे JOB WORK के पास रखा है, प्रूव करो इसे। मैंने कहा मैं क्यों प्रूव करूं, कौन प्रूव करेगा? JOB WORK. तो ऐसे फुटबॉल खेलते रहे ऑफिसर के साथ। किसके पास जिम्मेदारी होनी चाहिए? प्रिंसिपल के पास, ठीक है ना। तो उन्होंने पहले ही बहुत बता दिया कि वो जो JOB WORK है ना वो बहुत इंटेलिजेंट है, ठीक है ना, उसे कुछ नहीं पता होगा, पता किसे होगा? तो कहता है the responsibility for keeping proper accounts for the input और capital goods shall lie with principal के पास होनी चाहिए, ठीक है ना। Where the input sent for job worker are not received back by the principal, ये तो करा दिया वैसे, फिर भी पढ़ लो। After completion of job work और otherwise in accordance with this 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 और are not supplied from the place of business of the job worker this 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 और it shall be deemed, क्या मान लिया जाएगा? It shall be deemed that such input have been supplied by the principal to the job worker on the day when the said inputs were sent out। ठीक है जी, हो गया खत्म। बेटा इसमें आगे कुछ है क्या? बेटा मेरी बुक में तो ब्लैंक आ रहा है, मैंने आगे नोट्स ही नहीं बनवाया। फोर नंबर होगा, फोर फाइव कुछ होगा, देख लेते चलो निकाल लो बेटा, पढ़ लो, वैसे सिंपल ही होगा जब नोट्स नहीं बनाया उसका, देख लो एक बार। क्या टफ है क्या कुछ?
नहीं, इजी है,
हाँ इजी है, पढ़ लोगे। क्या है,
सप्लाई मान लिया जाएगा।
क्या मान लिया जाएगा? सप्लाई मान लिया जाएगा।
बोलो कोई दिक्कत हो तो इसमें? क्लियर हुआ JOB WORK प्रोसीजर?
याद
निकाल लेता हूं मैं भी, देख लेता हूं। कहां तक पढ़ लिया था हमने?
One forty three four three.
One forty three three तक तो हमने पढ़ लिया, फोर फाइव भी पढ़ लो कोई बात नहीं, जब इतना पढ़ा दिया तो। Where the capital goods other than mould dies jigs, वो तो पता ही है जी। Sent for job worker are not received back, अगर वो नहीं आते तो हम उन्हें क्या कर देंगे? It shall be deemed such capital goods have been supplied by the principal to job worker on the day when the said capital goods were sent out. ये ऊपर वाला नॉर्मल के लिए था और ये फोर वाला किसके लिए? कैपिटल गुड्स के लिए। और फिर फिफ्थ में क्या लिखा होगा कि इस मोल्ड डिक्स जाइस पर ये एप्लीकेबल नहीं होगा। Not with anything contained in subsection one और two any waste and scrap generated during the job work. अब ऐसा नहीं है भाई स्क्रैप जनरेट हुई, अब मैंने प्लास्टिक भेजी, प्लास्टिक भेजी की बोतल बना दो, अब प्लास्टिक गई सौ किलो और बोतल जब बनकर आई वो आई नब्बे किलो, दस किलो इसकी कतरन थी प्लास्टिक की। अब वो जीएसटी ऑफिसर पकड़ के बैठ गया, गई तो थी सौ किलो, आई है कितनी? नब्बे किलो, ऐसे कैसे? तो ये कहता है not with anything contained in subsection one और two any waste and scrap generated during the job work may be supplied. ये क्या हो सकती है जी? सप्लाइड की जा सकती है by the job worker directly from his place of business on payment of tax if job worker is registered और by the principal if the job worker is not registered. ठीक है, for the purpose of job worker input includes intermediate goods arising from any treatment or process carried out of the input by the principal. मतलब कि कोई इंटरमीडिएट गुड्स बाय प्रोडक्ट भी अगर होता है तो वो भी इसके प्रोसेस में हम उसे इंक्लूड करेंगे। क्लियर हुआ या नहीं?
सर अगर वेस्टेज बेची नहीं जा सकती तो वेस्टेज अगर बेची नहीं जा सकती तो
क्या जी? इन्होंने कहा वेस्ट बेची नहीं जा सकती, ऐसी कौन सी वेस्ट है?
मट्ठे तक भेज लेते हैं सर।
हाँ
सर मान लो मान लीजिए कि एक रिबन है, एक फॉरवर्ड रिबन है, उसकी साइड की ट्रिमिंग बेची नहीं जा सकती।
बिल्कुल नहीं बेची जा सकती, तो कुछ भी नहीं मानेंगे, ठीक है ना, कुछ भी नहीं मानेंगे। यहां पर क्या लिखा हुआ है कि any waste and scrap generated may be supplied. क्या लिखा हुआ है जी? मे बी सप्लाइड, की वो वहां से सप्लाइड की जा सकती है, ठीक है ना, विद पेमेंट ऑफ टैक्स। ठीक है, आप प्रूव कर देना कि वहां से सप्लाई नहीं हो सकती।
सर एक क्वेश्चन है, जैसे JOB WORK के पास हमने माल भेजा, तब हमने उसका डिलीवरी चालान भी बना दिया, ई वे बिल भी बना दिया, लेकिन जब वो कंप्लीट होने के बाद JOB WORK सिर्फ अपने JOB WORK का सर्विस चार्ज।
हम्म आ रहा हूं आ रहा हूं उसी पे आ रहा हूं।
सब इनका क्वेश्चन है प्रोसेस को लेके। आ जाओ, प्रोसेस के लिए क्या पढ़ना है भाई? रूल फोर्टी फाइव।
इसका तो फिर उसकी रेट कैसे?
आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं, वहीं पे आ रहा हूं, टेंशन मत लो,
प्रैक्टिकल बता रहे
ठीक है ना। पूरा पढ़ लो पहले, रूल्स भी पढ़ लो, ठीक है ना। Condition and restrictions in respect of input and capital goods sent to the job worker. कहता था इनपुट, सेमी फिनिश गुड्स और capital goods shall be sent to job worker under the cover of a challan. साथ में क्या डालोगे तुम? एक चलान दोगे, जिसे हमने बोला डिलीवरी चलान या JOB WORK challan, including where such goods are directly sent to job worker, ठीक है ना। And where the goods are sent from one job worker to another job worker, तो वो तो उसी बिल पर एंडोर्स करते रहेंगे, ठीक है ना जी। Provided that the challan provided that the challan issued by the principal may be endorsed by the job worker, ये तो सब फालतू का है। Indicating there in the quantity, साथ में क्या डालना पड़ेगा? Quantity and description of the goods where the goods are sent by one job worker to another or are return to the principal. Provided further that the challan endorsed by the job worker may be further endorsed by another job worker, कि हम एक JOB WORK से दूसरे JOB WORK को एंडोर्स भी कर सकते हैं। The challan issued by the principal to job worker shall contain the detail specified in rule fifty-five. भाई जो रूल पचपन में डिटेल लिखी है वो डिटेल इस चलान पर लिखकर भेज देना। मैंने कहा भाई चलो एक बार रूल पचपन भी पढ़ लेते, लगे आ तो, ठीक है ना, जिसमें आपको शंका ना रहे भाई रूल पचपन में क्या लिखा है ऐसा। आ जाओ भैया रूल पचपन, हालांकि ये टैक्स इनवॉइस के चैप्टर के साथ कराते हैं हम, लेकिन इसी के साथ निपटा देते हैं इसे। आ जाओ जी। कहता है transportation of good without issue of invoice, कि आप गुड्स की ट्रांसपोर्ट कर सकते हो और इनवॉइस भी इशू करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक केस क्या हो गया, यही वाला JOB WORK वाला। कहता है for the purpose of supply of liquid gas, आप अपना तो ये नहीं है लिक्विड गैस वाला तो नहीं है, हमारा है transportation of goods for job worker, ठीक है, हमारा इसी में आता है, ठीक है। अब ये कहता है the consignor may issue a delivery challan serially number, क्या होना चाहिए वो, वही सिक्सटीन डिजिट से ज्यादा ना हो, ठीक है ना, सीरीज उनकी होनी चाहिए, ठीक है ना जी। कंटेनिंग the following detail, क्या होना चाहिए, डेट होनी चाहिए और नंबर होना चाहिए, साथ में क्या हो, name, address, G S T N number of the consignor जो भेज रहा है, मतलब principal, name, address, G S T N number और U I N number of consignee if registered, अगर रजिस्टर्ड है तो ठीक है, अनरजिस्टर्ड है तो कुछ होगा ही नहीं उसका। एच एस एन कोड क्या भेजना है जी, क्वांटिटी भेजनी है। अब उसने कहा क्वांटिटी पूरी ना हो तो क्या भेज, प्रोविजनल तो बता, where the exact quantity supplied is not known. हमने कहा बहुत अच्छी बात। इन्होंने क्या बोला फिर, टैक्सेबल। और जब क्वांटिटी एग्जैक्ट नहीं है तो टैक्सेबल वैल्यू कैसे एग्जैक्ट होगी, तो इसका मतलब ये भी हम ऐसे ही भेज देंगे। फिर क्या पूछ रहा है ये, टैक्स रेट भी बता और टैक्स अमाउंट भी बता, प्लेस ऑफ सप्लाई भी बता, in case of inter state movement है, और साथ में सिग्नेचर। क्लियर हुआ? अब बच्चे के मन में डाउट आया, मैंने माल भेजा एक लाख का, ठीक है, उस पर लगाया अट्ठारह हजार रुपए GST. जो वर्कर के यहां पर जैसे ही माल गया, ठीक है, ये माल जैसे ही उसने JOB WORK करा, ठीक है ना, ये माल बन गया दस लाख का। इसकी कीमत कितनी हो गई? ऐसा हो सकता है या नहीं? हाँ, क्योंकि JOB WORK इसमें JOB WORK भी लगाता है और साथ में कई बार मटेरियल भी लगाता है, और जब वो मटेरियल भी ऐड करेगा तो हमारा सेक्शन एट ये कहता है कंपोजिशन सप्लाई का कि भाई मेन चीज क्या थी, मेन चीज क्या थी, मेन चीज तो इसके JOB WORK कराना ही था ना, मटेरियल तो सेकेंडरी चीज है। भाई मैंने सोने का बिस्किट भेजा, एक एग्जाम्पल के लिए मैंने सोने का बिस्किट भेजा, अब ऐसा थोड़ी सोने का बिस्किट रखा है अपनी वाइफ को कह दूंगा इसे ही टांग ले कानों में, ठीक है ना, गले में, इसी में छेद करके लगा ले, ठीक है ना, ठीक है, तो वो उसका थोड़ी होगा।
चाय में या चाय में खा ली।
अब वो सोने के बिस्किट की कीमत वैसे तो थी दो लाख रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए। अब जैसे मैंने JOB WORK को भेजा और मैंने कहा इसके इससे ना बेहतरीन वो बना दे ज्वेलरी, उसमें नग भी लगा दे, ये भी लगा दे, तो जब उसने वो ज्वेलरी बनाई तो ज्वेलरी कितने की बन गई, दस लाख की, ठीक है ना। तो अब यहां पर जब वो JOB WORK से मैं पूछूंगा हाँ भाई बता तेरी दिहाड़ी क्या है, वो कहेगा देख भाई एक तो अपना है सर्विस चार्ज, क्या है जी सर्विस चार्ज, एक अपने ने लगाया कुछ मटेरियल, लेकिन भाई तूने जो मटेरियल लगाया है ना डजेंट मैटर, क्योंकि तेरी प्रिंसिपल सप्लाई किसकी थी, सर्विस चार्ज की, तो तू ना एक ही कंबाइंड बिल बनाएगा। तू क्या बनाएगा, एक ही कंबाइंड बिल बनाएगा जो बोलेगा किस चीज का, नौ लाख की सर्विस का, किसका जी, नौ लाख की सर्विस का बिल बनाएगा, और जिस पर लगाएगा तू अट्ठारह परसेंट जो भी रेट होगा भाई। अब जब अब जब ये वाला माल दोबारा वापिस आएगा, जब दोबारा माल वापिस आएगा तो उस टाइम पर जब ये JOB WORK जब JOB WORK डिलीवरी चालान बनाएगा रिटर्न के लिए, तो वो वैल्यू क्या डालेगा,
नौ लाख।
दोनों रिलेटेड
इन्होंने कहा दस लाख, क्योंकि जैसे मैंने तुम्हें अमाउंट बढ़ा दिया तुम्हारी भावनाएं बह गए तुम भावनाओं में। अब तुम बताओ, अब let suppose माल गया था एक लाख का और मैंने कहा था बस इसमें प्रिंटिंग कर दे, और उसने और उसने इसका चार्ज लिया मेरे से दो हजार रुपए। अब वो कितने का बिल बनाएगा? एक लाख दो हजार का? नहीं जी, सर्विस एलिमेंट का ई वे बिल नहीं बनता, हमेशा गुड्स का ई वे बिल बनता है, सर्विस का ई वे बिल नहीं बनता, चाहे वो कितनी ही कीमत का क्यों ना हो। तो यहां पर पहले वाले केस में भी ई वे बिल बनेगा या डिलीवरी चालान बनेगा, वो पहले भी एक लाख का ही बनेगा और इस वाले केस में भी एक लाख का ही बनेगा, दस लाख का नहीं बनेगा। समझ आई कहानी या नहीं आई? मैंने तो यहां पर चाहे आपको एक एक्सट्रीम एग्जांपल दे दिया,
बाकी वो सर्विस चार्ज का बिल देगा, जॉब JOB WORK
सर्विस का बिल अलग से रजिस्टर है।
बिल्कुल वो सर्विस का बिल अलग से चार्ज करेगा, प्लीज प्लीज सर्विस का बिल वो अलग से चार्ज करेगा। कोई डाउट है यहां तक? बोलो जी, JOB WORK में कोई डाउट है?
नहीं,
करें अगला टॉपिक स्टार्ट करें। जी जी
जो जो वर्कर हमारा डिलीवरी चालान बनाएगा तो क्या उसको टैक्स अमाउंट लगाएगा सर?
बिल्कुल, इन्होंने कहा जो वो डिलीवरी चालान बनाएगा, वो डिलीवरी चालान किसके लिए बना रहा है यहां पर? एक लाख के लिए, एक लाख के लिए बना रहा है या नहीं? तो भाई वो तो टैक्स अमाउंट उसके लिए भी, टैक्स अमाउंट तो फिर भी लिखेगा।
तो उसमें टैक्स भी चार्ज करेगा जी एस टी सी जो भी होगा।
भाई साहब अभी मैंने रूल पचपन पढ़ाया, क्या लिखा उसमें?
टैक्स चार्ज करेगा।
Tax rate and tax amount.
वो लिखा है ना टैक्स रेट और अमाउंट,
हम्म हम्म लगेगा इनपुट ले
क्योंकि गवर्नमेंट गवर्नमेंट ये चाहती है कि डिलीवरी चालान में, वो जो डिलीवरी चालान में सिर्फ मेंशन करेगा, गवर्नमेंट ले नहीं रही, क्योंकि लेगी कब?
लेंगे
जब वो क्या बन जाएगा? सप्लाई। सप्लाई कब बनेगा? एक साल बाद। तो एक साल बाद गवर्नमेंट के पास कुछ हो तो कि माल कितने का था, जी एस टी रेट क्या था उस पर। मेरी बात को समझ रहे हो या नहीं? क्लियर हुआ? बोलो।
और इस केस में जो चालान बनेगा एक लाख दो हजार का बनेगा।
अरे सर एक लाख का ही बनेगा,
एक लाख दो हजार।
डिलीवरी चालान पे टैक्स टैक्स रेट होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए। रूल पचपन इसलिए पढ़ाया मैंने तुम्हें।
JOB WORK
अच्छा अच्छा बताओ, जब हम अब JOB WORK की बात कर रहे थे, जब रूल पैंतालीस को पढ़ रहे थे, उसने क्या बोला था? पर्टिकुलर कौन कौन से होने चाहिए जो रूल पचपन में, और रूल पचपन में लिखा या नहीं लिखा? तो हजम कर लो ना यार।
लेकिन लगा नहीं देते।
अरे नहीं लगा रहे तो मैं क्या करूं? मैं रूल चेंज कर दूं कि प्रैक्टिकल नहीं हो रहा, रूल चेंज कर दो।
सर ये वाले ट्रांजैक्शन किसी रिटर्न में भी कवर होंगे दोनों?
सर जैसे
कोई भी रिटर्न में कवर नहीं होंगे, सिर्फ किस में कवर होंगे? I T C zero four.
JOB WORK भी करेगा इसको?
अब आ जाओ ना बेटा, वो रूल कंप्लीट करने दो मेरे को।
एक साथ
रूल पैंतालीस जिसे अभी हम अधूरा छोड़ के गए थे, ठीक है ना जी। The detail of challan in respect of good dispatched to a job worker or received from a job worker during a quarter shall be included in form furnished for that period on or before of the twenty-fifth day month succeeding the said quarter, और इसकी डेट एक्सटेंड भी की जा सकती है। और भाई साहब ये वाली डिटेल प्रिंसिपल भरेगा, JOB WORK अनपढ़ है वो नहीं भरेगा, ठीक है। Where the input और capital goods are not return, अगर वो वापस नहीं आए within the time limit it shall be deemed, क्या मान लिया जाएगा जी, such input और capital goods has been supplied by the principal to job worker. और ये वाली डिटेल किसमें डाल दो अपने जीएसटीआर, और प्रिंसिपल उस पर क्या दे देगा, टैक्स, और साथ में क्या दे देगा, इंटरेस्ट। समझ आया या नहीं बोलो? JOB WORK प्रोसीजर में कोई डाउट हो तो बोलो, या इसे फिनिश कर दूं।
सर जैसे प्रिंसिपल अगर वो अपना जो परचेज है वो यूपी से परचेज करता है और वहीं पर ही वो JOB WORK के लिए दे देता है, तो वो अपना डिलीवरी चलान कैसे वहाँ पर करेगा?
अब इन्होंने क्या बोला, मेरी बात को समझना, ये प्रिंसिपल था दिल्ली में, ठीक है, इन्होंने माल खरीदा गाजियाबाद से, JOB WORK भी कहां बैठा हुआ है, गाजियाबाद। एग्जाम्पल उनका उन्हें बताने दो, ठीक है। तो यहां पर जब गाजियाबाद से ई वे बिल बनेगा तो बिल टू इसके नाम पर होगा, शिफ्ट टू JOB WORK के नाम होगा, क्या दिक्कत?
E one E two E one
तो इसमें डिलीवरी चलान मतलब वो वहाँ पर कैसे पहुँचेगा
डिलीवरी चालान कैसे पहुंचेगा, मतलब
जो गाजियाबाद वाले के पास?
उसकी जरूरत ही नहीं।
किसके पास, JOB WORK के पास ही तो जाना है,
तो डैड बना देगा ना,
वो बना देगा डिलीवरी चालान यहां से।
यहाँ से बना देगा तो
इन्होंने कहा अच्छा अब इस वाले केस में डिलीवरी चालान कर दो, इस वाले केस में तो डिलीवरी चालान की नीड ही नहीं होगी, इसमें तो इनवॉइस से जा रहा है ना,
ये तो वेट हाँ
ठीक है सर।
ठीक है, इसमें तो डायरेक्टली ट्रांसफर हो रहा है तो इनवॉइस से जा रहा है, ठीक है, क्लियर है? हाँ तुम भी बताओ।
सर अगर JOB WORK अनरजिस्टर्ड है, उससे माल वापस ला रहे हैं तो चालान तो ठीक है बनवा लेंगे, उसके वापसी के लिए ई वे बिल तो फिर हम खुद ही बना।
हाँ हाँ हाँ, खुद ही बनाओ भाई, JOB WORK अनपढ़ है वो कुछ नहीं करेगा।
सर एक बार टेम्पलेट भी बता दो।
कि डायरेक्ट डिलीवर हो जाएगा मटेरियल, बट फिर रिटर्न जब आएगा JOB WORK से फिर कैसे आएगा?
अब इन्होंने कहा डिलीवर तो तुम कर दोगे इनवॉइस से, तो सर ये वापसी के लिए क्या करोगे, वापसी के लिए डिलीवरी चालान बना देंगे जी एक,
वो कहीं फिट कर लो उसको,
ठीक है ना, कुछ ना कुछ साथ में लेकर चलना गाड़ी के साथ, ठीक है ना, गाड़ी के साथ डिलीवरी इनवॉइस ना हो तो डिलीवरी चालान जरूर हो, ठीक है ना, समझ?
सही बात। गाड़ी के साथ पेट्रोल चल साथ पेट्रोल जरूरी है।
हाँ वैल्यू वही रहेगी, सर्विस के एलिमेंट को ऐड मत करो, इस बात को डाइजेस्ट कर लो, ठीक है ना।
ऐड कर लो चलिए।
मैंने एक लाख से दस लाख का एग्जाम्पल भी इसीलिए दिया तुम्हें कि तुम डाइजेस्ट कर लो, ठीक है, क्लियर हुआ? अगला टॉपिक स्टार्ट करें।
सर जो एक साथ एक
टेम्पलेट बता दीजिए।
क्या जी template क्या?
Template template I T C zero four कैसे भरेंगे?
अच्छा, इन्होंने कहा अब आप ये बता दो I T C zero four भरे कैसे। अब आप मुझे कोई ऐसा दे दो जो प्रिंसिपल हो, फिर I T C zero four भरवा देते हैं, क्योंकि मेरे पास तो जितने भी क्लाइंट है किसी का I T C zero four का काम है नहीं, फिर भी एक बार ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि पोर्टल को क्या पता हम पेन ड्राइव बेच रहे हैं या गुड्स बेच रहे हैं, ठीक है ना, तो एक बार ट्राई कर लेते हैं। चलो
किसी का भी खोल के
ये एक छोटा सा ये पॉइंट है, वन लाख की गुड्स गई, नाइन्टी थाउजेंड में आई उसकी वैल्यू, तो इस केस के अंदर क्या
जी, हाँ, अब इनका अगला एग्जाम्पल, ठीक है ना, इन्होंने कहा माल गया था एक लाख का, ठीक है, JOB WORK ने उसकी वैल्यू बढ़ाई नहीं, ठीक है, उसकी वैल्यू कम कर दी। ये ऐसा कौन सा JOB WORK है?
सपोज भी हमने एक लाख रुपए का प्लास्टिक का दाना भेजा, उससे कटिंग होके नब्बे हजार रुपए का हमारे पास प्रोडक्ट आया।
हाँ, इन्होंने कहा कि स्क्रैप में वो बेकार हो गया, तो उस वाले केस में भी आप एक लाख रुपए का ही डिलीवरी चालान मेरे हिसाब से बनाओगे, क्योंकि वहां पर मैचिंग होनी चाहिए।
वहां पे लिख भी सकते हैं ना, तो सकता है, मैच भी कर सकते हैं ना।
और आप वो वाली चीज, आप देखो मैंने इसका प्रैक्टिकल नहीं करा है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं जो मेरा कॉमन सेंस कहता है मैं उस बेस पे बताता हूँ कि क्योंकि यहां पर क्या होगा ना, जो I T C zero four होगा ना, इसकी मैचिंग भी होनी है,
I T C zero four कहते हैं ना, माल कितने का आया आपका?
माल कितने का आया वो भी, अगर वहां पर ये एक चीज ये समझो, एक लाख का माल गया और वापिस अगर मेरे पास नब्बे हजार का मैं दिखाऊंगा I T C zero four में, तो कल को डिपार्टमेंट दस हजार का क्या मान लेगा, सेल मान लेगा। या तो मैं यहां पर अभी जब हम I T C zero four भरेंगे तो उसमें एक आ रहा होगा कि भाई ये तुम्हारा कोई स्क्रैप हो, लॉस हो, क्या हो, एक बार I T C zero four को देख लेते हैं, ठीक है ना, मन की शांति हो जाएगी, ठीक है ना, मन की शांति, आत्मा की शांति बहुत जरूरी है, ठीक है ना,
आत्मा तो बाद में, आत्मा परमात्मा बाद में,
अच्छा तो शांति है सर।
ठीक है ना, आत्मा की शांति ये नहीं होता मरने के बाद ही हो, तुम गलत मत समझा करो जब मैं आत्मा की शांति बोलता हूं।
आत्मचिंतन करना चाहिए।
चलो जी, कहां पर जाए I T C zero four को भरने के लिए?
टोटल सेल में
बेटा जा रहा था मैं अच्छा खासा, तुम बोलते ना।
I T form,
services में गए, रिटर्न्स में गए, I T C forms, और I T C form में I T C zero four, detail of capital goods send to job worker and उन्नीस बीस अक्टूबर टू
I T C form December
ठीक है, क्या कहता है, detail of input capital goods sent for job worker includes input get good directly sent to a place of business of job worker. ये हमें I T C zero four, ठीक है, तीन महीने में एक बार भरना है। अब यहां पर हमें बताना JOB WORK टाइप कौन है अपना, रजिस्टर्ड है, तो उसका जीएसटी नंबर डालेंगे भाई, उसका नाम आ जाएगा, चालान नंबर आ जाएगा, गुड्स डिस्क्रिप्शन और क्वांटिटी, सारी चीजें यहां पर ये मेंशन,
काला नंबर आ गया, डिलीवरी नंबर
ठीक है, सब आ जाएगा। और अगर यहां पर क्या है, ये अनरजिस्टर्ड है तो स्टेट आ जाएगी, चालान नंबर, चालान डेट। तो ये तो जाने की बात आ गई। देखो यहां पर भी रेट आ रहा है या नहीं आ रहा? चलो क्लियर है, इसमें तो कुछ नहीं पूछना। चलो अब आ जाओ अगली टेबल।
रेट में जीरो करके डालेंगे।
भैया रेट में जीरो नहीं डालना मेरे प्रभु, जो उस पर रेट होगा आइटम पे वही रेट डालना है। अट्ठारह परसेंट अट्ठारह, बारह है बारह,
तो एक साल के बाद पकड़ा है कैसे फिर?
ठीक है ना, ठीक है। फिर five A detail of input capital goods received back, क्या आ रहा है जी ये? Received back from job worker to whom such goods were sent for job worker, and देखो इसमें लूजेज एंड वेस्ट्स की भी बात कर रहा है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं भाई ये कैसे बात कर रहा है। रजिस्टर्ड, ठीक है। अब यहां पर देखो क्या कह रहा है ये, चालान number issued by job worker under which goods have been received back, कि यहां पर जो चालान नंबर किसने इशू करा है, JOB WORK ने। जो हमारा चालान नंबर है वो ओरिजिनल ऊपर आ जाएगा, ठीक है ना जी, जिस पे गया था। क्योंकि ऐसा भी हो सकता है ना, मैंने भेजा एक ट्रक माल और चालान नंबर था एक सौ पच्चीस, लेकिन एक ट्रक माल दस ट्रकों में आ रहा है बार बार, तो वापसी में डिलीवरी चालान कितने हो जाएंगे उसके दस, ठीक है। लेकिन ऊपर हम अपना नंबर डालेंगे जो इस पे गया था और बाकी पे नीचे। Quantity, nature of job worker, क्या काम करा उसने, ठीक है ना। और यहां पर लूज एंड वेस्ट भी डाल रहा है, लेकिन देखो यहां पर अमाउंट कहीं नहीं कह रहा। It means क्या है कि भाई हम यहां पर क्वांटिटी वाइज ही देखेंगे तुम्हारा कि क्या क्वांटिटी आ गई, बस, ठीक है।
रिसीप्ट में क्वांटिटी
रिसिप्ट के टाइम पर आपसे क्वांटिटी मांग रहा है, रेट मांग रहा है क्या यहाँ पे कहीं? जाते समय रेट मांग रहा है, वापसी में कुछ भी नहीं मांग रहा,
क्योंकि वो ओरिजिनल से ही पिक हो जाएगा ना।
ओरिजिनल से ही वो सारा पिक हो जाएगा, ठीक है, वो क्वांटिटी मैच कर लेंगे, ठीक है। फाइव बी क्या कहता है, detail of input capital goods received back from job worker other than the job worker to which such goods were originally sent to job worker and loose and waste. ये क्या हो गया भाई, भेजे थे रामलाल को, आए श्यामलाल से वापस। आ, अच्छा, और एक मजे की बात बता दूं, गवर्नमेंट इसे भी मैच नहीं कर पाई,
नहीं पाएगी वो,
गवर्नमेंट अभी इसे मैच नहीं कर पाई,
तो फिर चलेगा नहीं,
ठीक है ना।
So seventeen eighteen
बना तो दिया इन्होंने, सत्रह अट्ठारह का तो बेवकूफी कर दिया था कि रहने दो रहने दो इस बार तो तुम, ठीक है है ना।
छोड़ देंगे सर।
अट्ठारह उन्नीस में अभी ये कर तो रहे हैं, लेकिन ये मैच कैसे होगा इन्हें नहीं पता। अब ये क्या कर रहा है, अगला क्या है, detail of input capital good send to job worker, और वहां से क्या हो गए वो सेल हो गए, ठीक है। अगला क्या है जी, वहां से क्या होगा ये सेल। बोलो समझ आया भाई या नहीं आया? कर लोगे JOB WORK? हाँ, ये JOB WORK एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसका मैंने स्पेशल केस स्टडी कराया है तुम्हें, नहीं तो मैं किसी सेक्टर को उठाता नहीं हूं क्लास में, ठीक है। क्लियर हुआ यहां पर? अगर तुम्हारे सेल हो जाते हैं तो सेल की डिटेल भी यहां से डाल दोगे।
इसमें सर सप्लायर नेम में JOB WORK का नेम ही आएगा ना?
अभी देख लेते हैं हमारा JOB WORK टाइप क्या था, रजिस्टर्ड, ठीक है ना। यहां पर मांग रहा है एंटर सप्लायर जीएसटी, जिसे सेल करा उसकी डिटेल डालो, ठीक है ना जी। बोलो कोई डाउट है यहां तक? बोलो जी।
सर JOB WORK के लिए डिस्टेंस कितना होना चाहिए?
सर जिसको सेल किया उनका सप्लायर नहीं
कुछ डिस्टेंस की भी
क्या?
जिसको दे रहे हैं उनको।
कोई लिमिट है?
सर इसमें किसको ये JOB WORK का नाम आएगा, सप्लायर कौन है?
एक मिनट एक मिनट मेरी बात सुनो। देखो इसका टाइटल पढ़ते हैं। ये कह रहा है five C detail of input capital goods sent to job worker and subsequently supplied from the premises of job worker and loses and waste. यहां पर जैसे इसने JOB WORK टाइप पूछा, यहां पे तो हमने रजिस्टर्ड ले लिया, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर अनरजिस्टर्ड लेता हूं, ठीक है ना, ये स्टेट मांग रहा है, नहीं यहां पे सप्लायर की डिटेल नहीं आ रही भाई साहब,
हाँ, ये JOB WORK का ही नाम डालना पड़ेगा। अगर वो रजिस्टर्ड
यहां पर JOB WORK का ही नाम डालना पड़ेगा।
अगर वो रजिस्टर्ड है तो उसका जीएसटी नंबर डल जाएगा।
बिल्कुल, यहां पर सप्लायर की डिटेल नहीं जाएगी, ठीक है ना, सप्लायर की डिटेल नहीं जाएगी।
सर वो जीएसटी नंबर से ऑटोमेटिक आएगा ना, क्योंकि इस टैब में हम नहीं सकते।
नहीं नहीं नहीं, यहां पर क्वेश्चन ये आ रहा है कि मैं हूं कपिल जैन, मेरा JOB WORK है मान लो जैन साहब, कैन जैन, ठीक है ना, ये हमारे JOB WORK है कैन जैन, इन्होंने माल बेच दिया मिस्टर राहुल को, ठीक है ना। तो यहां पर किसकी डिटेल डले, कैन जैन की डिटेल डले या राहुल की डिटेल डले? राहुल की नहीं डलेगी, यहां पर JOB WORK की ही डिटेल डलेगी। ये बात किस चीज से प्रूव हो रही है? क्योंकि जब मैं इसे रजिस्टर्ड की जगह क्या लेता हूं, अनरजिस्टर्ड। अगर यहां पर जिस पार्टी को माल बेचा उसकी डिटेल डलनी होती तो रजिस्टर्ड में भी वही डलती और अनरजिस्टर्ड में भी वही डलती। क्लियर हुआ या नहीं? ठीक है। और अगर अभी भी क्लियर नहीं हुआ तो बेटा इसका फॉर्म निकालना, ठीक है, I T C zero four और उसकी इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना। क्या पढ़ लेना? इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना, वहां से और चीजें क्लियर हो जाएगी। मैंने आज तक ये भरा नहीं, ठीक है, लेकिन देखने पे मुझे समझ आ रहा है। जब मैं कभी से भरूंगा तो ऐसे आंख बंद करके नहीं भरूंगा, साथ में जब भी कोई फॉर्म भरो उसकी इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ लो। क्लियर हुआ या नहीं बोलो? इस टॉपिक को यही एंड करें। हाँ जी, क्लियर है?